एक खिलाडी के रूप में मैं चाहूंगा कि हर भारतिय स्वस्त और चुस्त रहे। तंबाकु स्वास्त्य और तंदुरुस्ती को नुकसान पहुचाता है। सभी तंबाकु पदार खतरनाक और घातक है। अगर आप स्वस्त और तंदुरुस्त रहना चाहते हैं, तो तंबाकु से दूर रहें। मैं रहता हूँ, आपको भी रहना चाहिए। आईए, तंबाकु के सामने दीवार बनकर खड़े हों। सिगरिट पीना, कैंसर का कारण और जानलेवा है। शाराब पीना सेहत के लिए हानी कारक है। इसके बारे में सारी इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर लिया भाई। वो देखने में फिल्मी हीरो लगता है भाई। लेकिन है वो विलेंड। जदान भीक नथ्वर्मावट स्वलेगालेवान तरुप्दीजात का में सारी इंफ। इंफ। कर दो कर दो कर दो हर किसी की जिन्दगी में कौन हीरो बनेगा कौन विलन बनेगा ये कोई नहीं जानता बगर इस लड़के की जिन्दगी में इसकी तकदीर ही विलन है तब कि जिन्दगी में सर्प्राइज आते हैं जाते हैं लेकिन इसके जिन्दगी में बहुत सारे सर्प्राइज और हर कि इसकी जिन्दगी का पहला सर्प्राइज यहां से शुरू होता है यह कैसा लगा माजी माजी गज्रा ले लो ना कितना बैसा हो एक दिन वो पैर फिसल जानने की वज़ा से नीचे गिर गया और एक सोल्जर ने आकर उसे उठाया उस जिन से उस बच्चे की लाइफ में वो सोल्जर हीरो बन गया टीचर ने पूछा कि क्या बनना चाहते हो मैं सोल्जर बनना चाहता हूँ देश का रखवाला बनना चाहता हूँ तुम लोग ऐसे क्या देख रहे हो मुझे सल्यूट मारो जोश में आकर उसने अपनी बाजू में टैटू बन वालिया हाओ भाव भी उसकी सोल्जर की तरह हो गया तुम मुझे वारेगा जानता है मेरा बाप ऐसा है अगर तेरा बाप ऐसा है तो मैं सोल्जर हूँ पर एक दिन अचानक उसने फैसला कर लिया कि वो डॉक्टर बनेगा आखरी क्लास पहुंचते पहुंचते वो लॉयर बनना चाहता था और जब वो टेंथ में पहुँचा तब उसने सोच लिया कि वो किसान बनेगा मैं अपने परिवार को खुशी देना चाहता हूँ, मैंने तुम्हारे ही भरोसे इस काम में हाट डाला है, अंजाने में गलती की हो तो हमें माफ कर देना धरती मा पर अब जो कुछ भी बनना है, उसके लिए इसने बाडी बिल्डिंग शुरू कर दी, लाइफ में इसे दो चीज़े बहुत पसंद है, एक है जगडा और दूसरा जगडाई, इसकी दो आजते हैं, एक है ढून कर मारना और दूसरा उठा कर ले आकर मारना, लेकिन इसकी एक दो प्रेमियों का बिछड़ना इससे देखा नहीं जाता है, मैं उसे बहुत प्यार करता हूँ भाई, अगर वो नहीं मिली, मैं अपनी जान दे दूँगा, बातों की हेल्प की है न, तो इसकी भी हेल्प कर दो बेटा, अरे बड़ा आदमी बोल रहा है, तो हेल्प करनी च आशिका जाएगा, हलो, अरे टाइम हो गया, यह अब देखाई क्यों नहीं, शायद वो दुलहन के जैसे कपड़े पहन रही होगी, रिंग तो जा रही है, पर कॉल रेसिव नहीं कर रही है, उसका इंड़िजार करोगी, तो शादी क्या सुहाग राद भी मिस्स कर दोगी, देखो वो आ रही है, लगता है बहुत लेट हो गई ना, यह हमारे लिए कोई नया धोड़ी है, एक्चिली हमारे बैच में से ना, तुम्हारी शादी पहले होनी चाहिए थी, नो वेस, मैं किसी ऐसे वैसे के लिए कमिट नहीं होने वाली, मेरी अपनी कंडिशन्स हैं, ड् फीलिंग्स हैं, वो तो सब की होती हैं, ओ हो, जै बजरंग बली, जै बजरंग बली, मेरे बॉस बजरंग बली है, मैं जिस से चादी करूँगी, उसे इनके भगवान जी जैसा होना चाहिए, मतलब श्री राम जी जैसा, उसके बारे में सारी इंफोर्मेशन कलेक्ट कर लि जैसा बजरंग बारे में कुछ भी बताना हो, आहिंसा का पालन करने वाला हो, उसे ऐसा होना चाहिए, जिससे बच्चे बहुत ज्यादा पसंद करें, उसे ऐसा होना चाहिए, जिसकी हर कोई इज़त करता हो, हम् जब पकड़ो उसे, अबेरा को उसके बुलेट की तरह है, जो एक बार बंदूग से निकल जाता है, तो सीधा निशाने पर जाके लगता है, और तुम लोग यह उसे नीचे क्यों डूड रहो, वो तुम्हारे जैसा नीचे नहीं रहता है, टॉप पे रहता है तुम नीचे रहा, मिडल में रहा, टॉप पे रहा, अज तुम मेरे एरिया में फस गया है, प्यारे, अब देखते है, तुझे कान बचाता है ए बेवकुफ, हमेशा मैं टॉप पर ही रहना पसंद करता हूँ, इसलिए नहीं कि लोग मुझे देख सके, बलके इसलिए ताकि मैं लोगों को देख सकूँ तुझे क्या दगा मैं डरके भाग जाओंगा, यूँ फूल, मैं तुझे भगा के यहां तक लेकर आया हूँ, थाकि तुझे यहां लोग कर सकूँ, एक बाद चारू तरह देख ले, अब देख्था हूँ, तुझे कैसे डालोग मारता है, अटेक। श्रीरावादूता बदागा अनूमारीगी, प्रुटरफीर देयन सब्स्तरों। बहुत लोगोंने मारा तो मास होगा थोड़े लोगोंने मारा तो क्लास होगा कई लोगोंने मारा तो बेस्वाथ होगा और तुम लोगोंने मारा तो कामेडी जैसा होगा लेकिन अगर मैं मारू तो हमेश्या मस्त ही होगा झ्याओान झाले slipp़ याढ़िस एण झाले हो ठंगी घस करेह तो झाले ond you अरे यार पूलिस वाले भी आ गए अरे अब क्या होगा क्या हो रहा है यहां पे होने वाले हनुमान जहिंति के शो के लिए यहां प्रैक्टिस करा था साब जी आपको आता देख सब लोग डर से भाग गए है चलो देदो मेरे बीवी ने तुम्हें यह स्वीट बॉक्स देने के लिए कहा है अरे यह क्या है हमने सोचा एसा उसे अरेस्ट करेगा लेकिन वो तो इसे पैकट दे रहा है एक रुप्या खर्च किये बगर बेटी की शादी की अमेले का बेटा इसका दामाद बना तो इसे क्यों आरे इस को इसकी बेटी है ना उसके लवर को हैल्प इस नहीं किया है अरे अंकल इतना ही नहीं इस एरिये के डॉक्टर्स, लॉयर्स, एंजिनियर्स, ओनर्स, स्टुडेंट्स देकर बड़े तक सब इसके बहुत बड़े फैन है आई परो उस्देश, चकिमान, डिवी He is the local leader, he comes up like a soldier He is the local leader, he comes up like a soldier He is the silly boy करके बान, करता नाम नहू कोई प्राइब जो मैठानू, करके बानू, करता नाम नहू कोई प्राइब He is the local leader, he comes up like a soldier He is the local leader, he comes up like a soldier Come up like a soldier बासों में हतार, दिमाले जैसी अपनार आखो में जो ओलाई है अथती रंती अपनार जाविती लागे स्विधी ती प्राइब मेरा वेचालागी अब बार पेशिक सर्मार, माइंसे होगे लाड़े चलता ट्रांस्पर्मर, मैं हुससे सुबर कोई भी हो मैं ठा, служका मैं प्राइब अठोरिक शार अरहरे मुझझaju स्विधी 10 wrist इस तो पॉस्टी प्रुप मैं उ्कलिकेव आणस्वाना करे का ना मुझ प्राइब प्रुप मैं आणस्भइब करे काह आणस्वाना कोवेदी प्राइब मेरा तो हर्स्टाइन होता है रोगे जो भी ठेखे माँ भो हो जाता है शौक रेन तुल्या से हम ना डाइं करते असी तरसे किसी की परवा का थे हम ना सराब जाता हूं मैं है पर पढ़ जाता मेरा कैंपा असार कर लेना मिच पार किसी का कोई मतार करते हम ना में कोई मतार तुल्या थे ठेखे मेरा ना सराब हमेशा ऐसा ही करता है रात बर गुमता रहेगा और दिन बर सोता रहेगा पता नहीं कभी यह सिल्सला खता नहीं कर जाएंगी यह आपको नहीं पता है मेरे कॉलेज में मेरे क्लास्रूम में मेरे स्टुडेंट्स पर हाथ उठाया है इसने शुकर कीजी आपको नहीं मारा उस दिन से वज़ा पूछ रहा हूँ मुझी नहीं खोलता है पहले उसे पूछ कर बताओ क्यू मारा था उसको बेटा रास्ते पर चलने वाली लड़कियों को थमकी देकर चिड़ा रहा था तो और क्या कर सकते हैं कम्प्लेंट आयी तो मैंने आक्षेन लिया मां मैंने सही किया ना क्रिक्ट्थ сам रोंग है एक क्रिश्चिन लड़की की मुसल्मान लड़के के साथ राम मंदिर में शादी करवाई इस अब तुम यहां से जा बैटी यह उंगली दिखा रही है चल निकला रहता है उनकी मंदिर में शादी क्यों करवाई दूसरों के लफ्ट है में क्यों पढ़ता है तुछ निगलने देना रुख बताता हूं वह दोनों लवर्स हैं एक दूसरे को छोड़कर जी नहीं सकते इसलिए मैं हेल्प करने के लिए चला गया देखा तो संडे है रजिस्टर ओफिस ख्लोज था और बाजू में राम बंदर था इसमें मेरी कोई गलती नहीं थी उन दोनों ने खुद ही डिसाइड किया मैं तो अपने हाथ बांद कर खड़ा था मंगल सूत्र बांधने तक चुप था लेकिन मंगल सूत्र बांधने के बाद अरे-अरे-अरे आप वित्र हो गया वह मूह खोलकर ऐसे चिल्लाने लग गया और मेरे पुरानी दुश्मन को जैसी ऑपरचिनिटी मिली वह बीच में आ गया तो मैं भी फिल्ड में आ गया और तुम हो कि पापा की बाते सुनकर मुझे सुना रही हो तुम्हें तो शरम भी नहीं आती है मारे यह कितना केरले से सुन लिया मेरे बच्चों को देखो इनमे तो शादी नहीं होने वाली है कि अरु अरु यह हाथ क्यों धो लिया थोड़ा और शून तो बेटा आपने गलती की है भाया बेचारे उसंटकी के माता पिता उसंटकी के बारे में उसके खांदान के बारे में आप ने कुछ नो आ इनकी जान को खत्रा है वैसे लवर्स को मैं बचाता हूं तो वो दोनों कितना खुश होते होंगे जरा इसके बारे में सोचना है बड़ी आई फिर भी आपने गलती की है देखो बैना लवर्स शादी से पहले अपने माबापको मनवाएंगे या फिर शादी के बाद मनाएंग कि यह उन लोगों का फैसला है मगर लवर्स को हमेशा एक साथ रहना चाहिए उन्हें अलग नहीं होना चाहिए बस यहीं तो है मेरा कॉंसेप्ट आपके इस कॉंसेप्ट की वज़े से आप जरूर एक दिन पच्टाओगे देख लेना हां ऐल बेटिंग कम से कम आज भर के लिए तो मेरी इज़त बचा लिए सर यह देश सेवा है तुम्हारा ड्रेस देख लेंगे पता नहीं वो लोग क्या कहेंगे बच्पन में हाथ में सोलजर लिखवा लिया है तिससे कुछ भी नहीं होगा उसके लिए कोशिश करनी पड़ेगी सुबह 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 जब मैं भागो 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 तो यहां बाहर क्यों बैटा है बेटा अंदर आना चाहिए था ना जब मेरे पास मेरा यह भगवाने तो मुझे उस भगवान की क्या जरूत है मा तिल छोलिया तुने मेरा शोना बेटा कर्चे के लिए वैसा चाहिए क्या नहीं मा ए क्यों वो तेरे चेरे पर 12 बज़े हैं जरा हसना हां रोज तुम्हारे पती से गाली खाकर हसता ही रहूंगा आज पापा कह रहे थी कि मुझ है आपके पती पर बहुत गुसा आता है मेरे पती है थोड़ी तो हिज़त कर बेटा इनो मा बट ही बाते सीरियसली क्यों लेता है सीरियसली नहीं लू तो और क्या करूं चलो मानता हूं कि मैं बच्पन में डॉक्टर लॉयर बॉडी बिल्डर सोलजर और कुछ-कुछ बनन करके तुम्हारे पती के सामने लाकर खड़ा करके यह बुलवाओंगा अंकल अंकल इस लड़के के अलावा मैं और किसे से शादी नहीं करूंगी प्लीज अंकल मैं आपके बेटे से ही शादी करूंगी ऐसा अगर नहीं बुलवाओंगा ना तो मैं तुम्हारा बेटा नही तेरा बेटा कोई लोकल लीडर नहीं है मा, आशिरवाद दो मेरा बेटा तो मल्टी टालेंटेड है, बता नहीं क्या-क्या बनना चाहता है इस वेदर में गर्म-गर्म कॉफी पिने का मज़ा ही कोछ और है, क्या बात है बताओ लव करना है मुझे, लड़की ढूण के दे सब को सब तरह की लड़किया पसंद नहीं आती, वो क्या है न, कि सब का अलग-अलग टेस्ट होता है तुम बताओ, तुम्हारा टेस्ट क्या है, तुम्हें किस तरह की लड़की चाहिए, मैं ढूणूगा मेरी होने वाली, क्लासिकल होनी चाहिए, आइ मीन, होमली होनी चाहिए उसे ये चॉकलेट आइस क्रीम, ये सब है न, बिल्कुल पसंद नहीं होना चाहिए बड़े लोग, छोटे लोगों की इज़त करनी चाहिए मरने के लिए तुम्हें मेरी ही गाड़ी मिली, दिखा नहीं देता क्या चाहिए, बड़ा छोटा देखे बिना बात करती है, तुझे बेवडा पती मिलेगा, ये मेरा श्राफ है तुम्हारे बोले से कोई फरक नहीं परता, चाहिए, तुम्हारे बोले तो मेरी लाइफ का ट्रैक ही चेंज हो गया, नहीं समझा, मेरी लाइफ का एक सीक्रेट मैं तुछे बताता हूं, सुन ले ध्यान से, बताओ, आइम हैविंग, डिमपल फोबिया, डिमपल कपाडिया सुना था, पहली बार सुना है, ये कोई बिमारी है, मेरी लाइफ में फ मैं सेवन स्टैंडड में था और फाइनल एक्जाम थी, मैंने सारी राज जाक कर पढ़ाई की थी, पेपर भी अच्छा ही लिखा था, अचाना घूम कर देखा तो वही लड़की स्माइल दे रही थी, डिमपल, सब कुछ भूल गया, फेल हो गया, उसके बाद वही में भी आ गई, वन सगेंड डिमपल, बुक पकड़ने के लिए बोला, तो हाथ में जो हॉल टिकेट था, वो नीचे गिर गया, और पढ़ा हुआ सब भूल गया, एक सब्जेक्ट तोड़ गया, रिजर्ट फेल, सो एमबिशन चेंज, जैसे तैसे करके सेकंड यर्तक में प टूट गई, एक्जाम से ज्यादा मेरी गाड़ी ही इंपोर्टन थी, तो अब गिर जाओंगा यार, क्या कर रहा है तू, अगर वो डिमपल नहीं दिखा होता, तो या तो मैं लॉयर, डॉक्टर या साइंटिस्ट बन जाता, लेकिन उस एक डिमपल की वज़े से मेरे सारे एंबिशन्स का एक्सिडेंट हो गया, मेरी लाइव वहीं पर रुख गई, तो डिमपल रहने वाली लड़की मुझे नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, नहीं चाहिए अरे, साइड आटो, साइड आटो यार, अरे, अर्याओ यार हालो आपलन I love you I love you अरे यह लव प्रपोस करने का टाइम है किया सोचाओ सोचाओ चलो चलो हलो गुरू क्या है भे लव हो गया किया तुमको अभी मुझे लव हुआ है ये जरूरी नहीं मुझसे उस लड़की को लव हुआ है ये बहुत जरूरी है कारी को ऐसा समझने का सब्सक्राइब ये बता लॉट बड़ा मैं अथा लड़की ने एसे ना बेंड है य। स्कैनिंग एक्सरेइ बलटे सब बाकी है तुम बैठ जाओ ना बैठो चुप चाप बैठ जाओ क्या है वो लड़की उठी क्या सिस्टर वो उठेगी तुम्हें खुद बता दूंगी तुम चुप चाप जाकर बैठ जाओ सिस्टर मैंने उसे इंजेक्शन दिया है तुम चुप चाप बैठ जाओ विभाग खाता है सिस्टर क्या हुआ एपल एपल मेडिसेंस हाँ हेलो मिस्टर साजन वो लड़की ना उठ गई है एक्सक्यूज मी मैं अंदर आ सकता हूँ बुके है हां बाइदवे तुमने कल मुझे जैसे आई लव यू कहा था वो मैंने एक्सपेक्ट डाड बिजनेस ट्रिप पर गये है मा तो हमेशा बजी रहती है शॉपिंग करने में फ्रेंस को कॉल करने का टाइम ही नहीं मिला था मेडिसिन्स बिल्स एक्सेटरा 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 कि सब का कॉन धियान रखता अगर कोई मेरे साथ रहेगा तो से क्यों रहोंगी यही सोचकर वो कहा ज़स्ट फॉर्टी पॉपर्स आई लव यू कह दिया और कुछ नहीं तो आप अब अरे यह क्या इतनी जल्दी जा रहे हो आजाओ आजाओ तुमने कितने पुर्णी किये होंगे जो तुम्हें ऐसा लड़का मिला तुम्हारे लिए यह बेचारा सुबह से कितना परिशान हो रहा था और एक मेरा पती है जो किसी काम का नहीं मैं बताती हूं ना तुम मत बोल अरे मैं बोल रही हूं ना तुम दोनों बिलकुल लक्षमी नारायन जैसे दिखते हो तुम्हें समझ में नहीं आ रहा है क्या कब से रोकने की कोशिच करना हो इतना ओवर एक्टिंग करने की ज़रूरत नहीं है इस लड़की ने मुझे सच में प्रफोस नहीं किया था अप इसका अड्वांटेज लेकर कहल अगर तुम कोई प्रॉब्लम क्रियेट करो तो पुलीस कंप्लेइन करने के लिए मुझे तुम्हारा नंबर चाहिए सिर्फ सेफटी के लिए बाई लब से ज्यादा फ्रेंड्शिप बड़ी होती है यह मैं आज समझ गया लड़का लड़का होता है लेकिन लड़की-लड़की होती है ठीक तो है ना चलो चलते हैं अरे थोड़ा रुख तो सही उसे जाने तक देखते हैं चल चलते हैं मेरे दोस्त के लिए एक बार तो घुम के देख ले यार हाँ हाँ स्माइल हाँ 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 फ्रेंड कितना दुखी है यह जाने बिना तु बिन धास खाये जा रहा हैं अरे लड़की अगर पसंद आई है तो यहां बैठा की हुए जाकर प्रपोस करना अबे कार ब्रोकर हम खुच जाकर आई लव यू बोलेंगे तो अपनी इज़त का क्या मतल अब नहीं है उसे खोदी आकर प्रपोस करना होगा भाई पहले मुलाकात में उसने तुझे बेवकुप बनाया तुझे अभी लगता है कि वह यहां के तुझे प्रपोस करेंगी यही तो हिरोईजम होता है यह खाने का वक्त है बात में बात करते हैं अब लड़की एक साइ और गोल्ड होने दे लेकिन उसमें 10% वैक्ट चार्जेस तो होते ही है एड्जेस करना ही जिंदगी है ऐसा मेरी मा ने मुझे बता है तो एड्जेस कर लो जाओ यहां से अच्छा ऐसा कैसे नहीं तो क्या गुरू तुम कह रहे हो कि मुझे लड़की पसंद नहीं तुम उस होता है कैंडिडेट कौन है वो लवर्स लोगों का लव गुरू है वो फ्यार करने वालों का लव डॉक्टर है अच्छा आजकल फेस्बूक यूटूब क्यूटर पर उसने हलचल मचा के रग दी है अगर तुम्हें प्यार में कोई दिक्कत है परिशानी है रिष्टेदार दोस्तों से कोई समस्या है तुम्हारा बॉइफ्रेंड घास नहीं डाल रहा और तुम्हारी गल्फ्रेंड तुम्हें भाव नहीं दे रही है प्यार महबत इश्क और उल्फत में अगर तुम्हें किसी भी तरह की कोई समस्या है तो उसका होल से समाधान हूं मैं लॉब मास आजा बेबी है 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 सॉरी ज्यादा इंदार करवा दिया और गया ज्यादा इंदार कर रहा है तभी तो मेरी वैल्ली बढ़ेंगी इसंट राइट मेरे पिता सोने का इंसान फिल्म देखकर एक फार्मर बने और मैं काशिनात की फिल्म देखकर लव गुरू बना बेसिकली आई लव लव स्टोरीज लवर्स एंड दिया मानी हलो जोग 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 अरे यह है कौन यह तो कांटे वाला सूवर लग रहा है बाहर से सक्त है लेकर अंदर से बहुत नरम है अरो लव किसको हुआ है तुमको हुआ है ना डारो चलो अपना हाथ दो अ wrinkles सीहеньं करिक्ट होता है सहीर कमिट करने से पहले 3pend towels 1 2 घॉल कंडिशन 3 कंडिशन नमब थरी गुरू भक्ति मैं क्यों और क्या करवा रहा हूं इस पर कोई सवाल नहीं होगा मैं जो कहूंगा उसे पूरी तरह से फॉलो किया जाना चाहिए कंडिशन नमब फॉर आपने तो तीन ही बोला था सर तीन बॉली थी एक फ्री है सी एवरी सिटिंग इस वे हो गया एक्सिर्ण होने के बाद होस्पिकल तो आई लवी बोली होगी और उसके बाद नो बोली होगी यह सब आपको करेसे पता एक्सपीरियंस है मुनना तो अब तुम उस लड़की से सीरिसली प्यार करना चाहते हो और वो खुद आकर तुम्हे प्रपोस करे यही चाहते बड़ा डेमेज हो चुका है तो अब अगर तो मुझे आई हेट यू बोल दोगी तो मेरी लाइफ में सब बैलेंस हो जाएगा वो आई हेट यू बोलेगी सर नहीं बोलूंगी नहीं बोलूंगी कैसे बोलू मैं फर्स्ट आप जैसे अच्छी आदमी को मिस्यूस करना ही ग बस एक बार अपना दिल खोल कर अपने मुझे मुझे आई हेट यू बोल दो मा कसम मैं चुप-चाप यहां से चला जाओंगा तो मेरे मुझे ऐसा कहलवा कर मुझे पांप लगाना चाहते हो मैं अच्छा आदमी हूँ ऐसा तुमसे किसने कहा जब रोड में आक्सिडेंट ह हुआ और कोई किसी को हॉस्पिटल लेकर गया तो वह बुरा कैसे हो सकता है मैं किसी कीमत पर नहीं बोलूंगी अरे एक सेकड़ हो तो सही अरे आवास नहीं आरी तेरी हलो ओई इधर आब है देख लिया ना वेक असूर आदमी को मैंने मारा तो मैं एक नंबर का बुरा आदमी हूँ कि नहीं भाई मुझे एक कान से सुनाई देता था आपने थपड मारा तो मुझे दूसरे कान से भी सुनाई देने लगा आप ग्रेट है भाईया आप महान है बहुत-बहुत या बुरा हूँ फिर मुझे आई हेट यू बोल देना मेरा समाधान हो जाएगा उसके बाद तुम अपने रास्ते और मैं अपने रास्ते बास बात खत्म यह तो वर्क आउट हो गया है अप्रिशेट यू ब्रो तुम्हारा फर्स टाइम है फिर भी तुमने नाइस परफॉर्मेंस दी सर उस लड़की ने रियली आई हेट यू बोला तो मैं क्या करूंगा पगला है पगला है तू सच में अभी उसे तुझे आई हेट यू बोला एक टच एक किस और एक बार हग किया तुम पूरी तरह से मेल्ट हो जाती है आँ तुम अपरी लव स्टोरी को एक बुक की तरह फील करो पूरी जनरेशन को हेल्प मिल जाएगी फॉल्ट नमर वान कमपैनियन बी गुड कमपैनियन किसी भी पार्क में लेके जाओ मॉल में जाओ या किसी सिनिमा हॉल में लेके जाओ सिनिमा है तुम्हें दूसर कोई थियाटर नहीं मिला क्या है हम जैसे बुरे लोग ऐसी जगह पर आते हैं यह मेरा फेवरेट थियाटर है हाँ यह अरे मेरी किस्मत हलो इतनी टीशिट पहने की क्या जरूरह थी सबको अपने डोल सब्सक्राइड है सारी सब्सक्राइब ुद्स है थी फ्रेंड गर जातों बीवी परिशान करतीए थीटर में बैठ तो यह लवर्स परिशान करती है अनूट अच्छ अक्श नहीं सब्सकर दिया तुने कौन सी फिलम डिखाई उसे यह सूपर सिनेमा सर अरे कौन सा सूपर सिनेमा और अब दिखाए हुसे जाए और अर और आ ओम दिखाने के बाद तो प्रेग्नेंट लेडी की डिलिवरी वहीं पर हो जाती है तो से देखके तेरी लवस्टोरी कैसे शुरू होगी नॉनसेंस है परोच नमबर वन पूरी तरह इसे बरबाद हो गई है अप्रोच नमबर टू शेरिंग इसे पूरी तरह से करक्पर्फर्म करना है जूट बोलो लडगी को इंप्रेस करो उसकी भावराओं को समझो उसे किसी यूज सेंटर में लेकर जाओ उसे मनाओ और फिर एंगेज हो जा तो निज जो किया, वैसे कॉम कीया करते हो तुम, बहुत काम करता हो, लेकिन पघार आने जैसा poo काम नहीं करता हूं, र कहां तक पढ़े हो बहूत पढ़ाई क्या है, अगर टो खूमते रहते हो तो I guess, किसी ना किसी से प्यार कीया होगा, एक चुली एक ही लड़की से मुझे दो बार प्यार हो गया था फरस्ट टाइम मैंने उसके घर में देखा तो वो डांस कर रही थी उसे देखते ही मेरा चाय कप टप से मीचे गिर गया सिर्फ यह कप भी नहीं पिसला था मेरा तो दिल भी फिसल गया लवेट फस साइट नेक् प्यार देखा कि वह किसी और से लव कर रही है चलो कोई बात नहीं उसके साथ वो रहे के खुश है तो मैं भी निकल गया और छोड़ दिया मैं ने तुम तो छोड़ने वालों में से नहीं लग रहे हो जूट कह रहे हो ना कोई और मिला नहीं कि तुमें ये फिल्मी स्टॉ मंदिर की सीड़ी चड़ रहे थे और अचानक से उनका पहर भी सल गया ऐसा लगा जैसे राम जी ने सोहम अपना दूर्थ भेजा था उन्हें बचाने के लिए लव एट फॉस साइट मैं तो फिदा हो गई थी उस पर मंदिर से दर्शन करके बाहर आते वक्त मैंने देखा कि वही लड़का उस दादाजी को डांट रहा था उसकी बाइक के सामने चप्पल रखने के लिए तभी मुझे पता चला कि उसके लक्षन राम जी के जैसे नहीं बल्कि रावण के जैसे थे उसके बाद मैंने बहुत स सिंक नहीं हो रहा है जोई चेतो अगर तू ऐसे करता रहा तो वो लड़की नौन सिंकों के नौन स्टाप भाज जाएगी फिर पश्तारमत तुम समझ नहीं रहे इसे मैंने जितनी में ट्रिक्स समझाई वो सब फ्लॉप हो गई है ले जो इसे आ से अरे यह क्या सर आप इस अरे सर आप लाव गुरू है एक्शन हिरो क्यों बन रहे है आप सर पांच नहीं जादा दे लिजे मगर अच्छा सा आइडे दीजिए इसको आइडे देरे से कुई फाज नहीं लूगा पूरे बीस हजार लूगा पूची से हाँ ठीक है भाई बीस हजार दूगा पूची स अप्रोच नमर थ्री शॉपिंग वो जोडबाएंगे सब देलाओ सर फ्लीज कम क्रोजर सर फ्लीज एक टोंट टच में वो तुरह हार है सर यह चाहिए बच्पन में मेरी दादी मुझसे कहा करती थी मुझसे शादी करने बनते हैं और बाया हाथ उठाने वाले अमिता बच्चन नहीं बन सकते हैं और हर कोई अमरिश पूरी की तरह विलन नहीं बन सकते नियत अच्छी होनी चाहिए उसमें लोगों को परपाद हो गई, तो हम गाते हैं प्रोच नबर 4 किता है? सर, प्रोच नबर 4 क्या है सर? स्क्योरिटी, स्क्योरिटी, हमारे लड़के को चीते से भी तेज भागना होगा, वो आ रहा है देखो भैग भैग अरे वो देखो मेरे बैग लेका भाग रहा है कि लिए और रिश्पान ईजल टे कि लुद के लोगन भावज शबेश का लोगन पॉर वालव सब्सक्टापश सरे जोट लेजर! है बगवाँ! तैंक्स भाया! जाकर फाइट करके मेरा बैग लेकर आओना! वो मेरा फेवरेट बैग है! जाओना! बैग ओनर मैं हूँ या तुम हो! म्योजिक! साइड हो जारे! साइड हो जारे! साइ रच हो गया, साइड! साइड हो गया, साइ! साइड रつवा हो गया, साइड! ऺ ना! साइड रिते डज्ड रच हो गया, scientific, सब कुछ करेक्ट है ना मैंने पहले ही बताय था मैं बहुत बुरा इंसान हूं अब घर जाओ और जाके सूजा थांक यू हुन क рассказ क बस्ता करी किस्भी होग है कै जी हुन आगा थते हैं पुर बहुंग किस की होागार जागा है तो अब समझो लब हो गया आज रात को वो सोएगी नहीं कल सुबह आकर तुमसे बोलेगी कि क्या तुम मुझे प्यार करते हो या नहीं हाँ बोलो लड़की बहुत ही फास्ट है देखले ना वो सबको समालेगी अब सबकुछ वो है समालेगी तुम्हारे दबाने से यह पता पारी थी ओवरेक्टिंग मत कर अब चल जा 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 सर कब दूसर क्या पेमेंट सर देखा तुने प्यार में पड़ते ही लड़का कितरा फास्ट हो गया है तो सुन कल शाम को मेरे अड़े पर आ जाना अब अमाउंट बड़ा हो गया है तो वहीं पर मिलके लेंदें स अच्छी लड़किया हैं दिखने में भी बहुत अच्छी है तो अपने लिए लड़की खुट ढूंडेगा या फिर मैं ही डून लू अल्मोस्ट मैंने देखी लिए मा कोई भी कास्ट की होगी तो चलेगा लेकिन दिखने में अच्छी होनी चाहिए मेरा टेस्ट तो पता अच्छा तो पहले से फिक्स था क्या अगर मैं ऐसे ही जाकर डिरेक्ली उसे प्रपोस कर देती तो मुझे डिंपल पड़ते हैं इसवज़े से वह मुझे रिजेक्ट कर देता कोई जवाब नहीं देता यह जो कुछ भी है ना मेरी वजा से हुआ है मेरी वजा से अबे दोस क्या बोला है हा क्या बोला था सुनो तुम दोनों नहीं मुझे बहुत हेल्प विए मेरे चाइल्ड ब्रीम को फुल्फिल करने के लिए थैंक यह सो मज आइलाव यू आई लव यू जिस ओकी यह पाणी वटका है वटका अच्छा चलो तुम्हारा यह सब काम तो मैंने करवा दिया उसके बदले मुझे फोन कब दिलवा होगी हाई हलो नमस्कार अच्छा तुम दोनों ऐसे आए होगे और यह सामने से आई होगी अचानक मिल गए तो कैजूली बात करने बटे होगे एक्टम सही बोला लेकिन मैंने तुम्हें शाम को आने के लिए लिए तुम सुबह क्यों आ गए ओके नो प्रॉब्लम सिट डाउं और वत लेना तो हो चुका है अब देना बाकी है क्या देना तुम्हें बटक कहनेEngi मैडम तुझेी भी मारूगा तीरे बाप को भी मारूंगा क्या है वह ऐभी वह अप्रोच नमר वन्कार आपरोच नंबर तू क्या था महात्मा लोग पैदा हुए इस राज में तू मुझसे जूट बोलने के लिए बोल रहा है जूट बोलेको भी जूट बढ़े ने उसे दिलवाने के लिए पैसा के तेरा बाप देगा अरे इसे चोड़ दो तो ये पूरा मॉल मांग लेगी अच पीछे अचा यह बता तु कौन से इन्युवसिटी में प्रोफेसर बना था बास को बास को अब शकल देखिये प्रोफेसर है क्या तू शिवाजी नगर में मांस बेचने वाला कमीना है तू अरे मार उसे मार मैं भी उसे मार नहीं आया तो आया रुक तेरे पास भी मैं आ रहा लड़कियां अगर पसंद आया तो डायरेक्ट आकर मैं तुमसे प्यार करती हूँ अगर तुम्हें डिमपल पसंद नहीं तो मैं इसे प्लास्टिक सर्जरी करवा कर निकाल दूंग तुम्हें तुम्हें दुनिया की ग्रेट लवर मान लेता यह सब छोड़कर तुम ड्रा अब हॉस्पिटल में स्ट्रेचर पर बैठ कर क्या बुली थी लिख कर रखना अब से तुम कौन हो मैं कौन हो खताम समझे तुम मेरा फ्रेंड है इसलिए तुझे बाद में मारूंगा चल बै अरे बॉस एक समोसा तो खा कर जाओ चलो यहां से गौरी तुम यहां पर उदास्यक्यों बैठी हो उस लटके का गुसा तुम खाने पर क्यूं निकाल रही हो गौरी तुम जैसे सुंदर लड़की पाने के लिए कई लड़के भगवान के सामने घी का दिया जला कर प्राथना करते हैं वैसे भी तुम नहीं मिले इसलिए उसे सैड होना चाहिए तुम यहां बैटकर क्यों रो रही हो गौरी अगर तुम्हें अपने प्यार पर भरोसा है तो तुम अपना वन वे लव टूबे बना कर मुझे दिखाओ अगर मुझे सच में लगा कि तुम्हारे प्यार में सच्चाई है तो मैं खुद उस लड़के के साथ तुम्हारी शादी करवा दूगी ठीक है लव यू मा नहीं से ऐसे मत काठो हुँआ हाई हाउ मुझे तुम से बहुत जरूरी बात करनी है कोई यह गौरी शार्दा और एश्वला है यह ना किसी से प्यार करती है अगर तुम अपने भाह्या से बात करती हो वो पापा अबी घर पर है लेकिन भाह्या घर में नहीं है हे प्रभु कुछ भी करके इस लड़की को मेरे घर की बहु बना दो हां एक काम करो कल हम मृतिंजे टेंपल में होम रखने वाले हैं तुम सब लोग वही आजाओ कि लड़की कौन है जिसने पॉपल कलर का चुड़ीतार पहना है कितनी सुद्धर थी ना उसे घर पल आना चाहिए था ना बेटा मैं भी उसे थोड़ी बात्चीत कर लेती है मां आप क्या सोच रही है मुझे पता है और इमेजिनेशन मत कीजिए वो किसी से प्यार करती है प् अज तो पूरी होमली लग रही है भाई भाईया वह लोग मेरी फ्रेंड्स हैं और प्यारव्यार का चक्र है आप हमेशा प्यार करने वालों की मदद करते आँ तो मेरी यहीं जाश्वेट अ की घमांक ने चीजिए ना मदट क schöne मैं एस जूट कहा और उसके दोस्त की साम में कर ड्रामा मैंने उसे हमीशा ऐसे ही प्यार करूंगी और उसे झूटे बच्चे के तरह संभालूँगी हलो बस हुआ पहले उस लड़केके डीटेढ्स दू मैं खुद बात कर रही हूँ ना तुम बीच में क्यों बोल रही हो हां मैं इनसे खुद ही बात कर लूँगी भाइया अरे बाबा वो बुरा आदमी है कोई प्रॉब्लम नहीं है मैं अजस कर लूँगी उसने आपके जितनी पढ़ाई भी नहीं की है मैं पढ़े लिखी हूँ वह एक वेस्ट फैलो है अनिम्प्लॉई मैं कमा कर बाल लूँगी इसके बाद तो मैं कुछ भी नहीं कर सकता है शिवा भाइया बोल रही है वह बुरा आदमी है समझ में नहीं आता क्या तेरा सिर्थ हां मैं जिससे प्यार करती हूँ वह और कोई नहीं बल्कि यही है भाइया प्रभू इतनी जल्दी मेरी इच्छा फूली कर दी तुने नहीं मैं अपनी बेटी की शादी उसके साथ नहीं करवाँगा हजारों लोगों को काम देने वाला एक कॉर्परेट कंपणी का ओनर एक अपनी बेटी की शादी करेगा तो लोग क्या कहेंगे वह लड़का कुछ कमाता भी नहीं है शादी के बाद बीवी का खयाल कैसे रखेगा अपनी बेटी के प्यार को सपोर्ट करना चाहती हूँ प्लीज मान जाएए बच्ची की खुशी के सामने क्या जाएदाद क्या पैसा अब मान भी जाशशी जब सारे लोग तुम्हारे साथ हैं तो मैं क्या कह सकता हूं येस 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 बुरा मत मानिये इसिक सपोर्ट करता है तो केमिस्ट्री डेजन्ट सपोर्ट पाई लोची सपोर्ट करेगा आप चुपए येगा सर आई डू अंडरस्टेंड सर मैं भी हापी की तरह हूं बेरोजगार को बिल्कुल इज़त नहीं देता हूं अपनी बेटी नहीं देश भक्ती समाच सेवा बहुत बसंद है सर अच्छा है कम से कम मा ने तो बचा दिया सूर्या कॉफी वाह वैसे तने डल क्यों लग रही हो प्रोफेसर का डायलोग सुनकर इंफ्लूएंस हो गया क्या वो क्या है ना फॉर्स टाइम मेरे इंगेजमेंट हो रही है इ मेरे तो दो हुए यह तीसरा वाला है डर लग रहा है मैं जो बुलता हूं सुनो जबरदस्ती से प्यार करने वाले जो बहादूर प्रेमी होते हैं वह हमेशा मास्त रहते हैं उनकी एक इच्छा होती है कि लोग उनकी मूच देके और खुश हो जाए गले में मंगल सूतर ब जो बुलता रहती है कि अगला है मास्त बिच्छमों करने आए निए फिरीन आँखा गउरी आपके जो बुलता है जो बुलता है गौरी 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 She is my sweet गौरी I want a skimg गौरी I just love you, choury Starting the love story मैं हूं आई-सी गौरी आगूं आसी दोज कि दसारी मैं ज़र सुछी I am the awful boy कि अच्छ कि सफर पे चलते चलते भूले हम मंजिल मंजिल तेरा ठीकाना मेरा दिल हो मेरा बता हो मेरा दिल चलता चलता यार अच्छा चलता चलता प्ल хот CHRIS अच्छा चलता चलता है कि अच्छान से तो देह पागाल पोरी होई, मैं भी दिवानी, वैं हूं जैसे हटके मेरी जिसा है तू तूहा कहता है जब से मैं आरा, हिल गया पूरा मैं शार, तेरा रू चड़ गया हो गया तब सबे काभू तो ही जान, तो ही मेरा है जानू, तुझको ही अपना मानू, जहां कहीं अब मैं जाओ, तेरी ही याद पाहू तुश की सफर पे चलते चलते भोले हम मंजल मंजल, तेरा ठीकाना मेरा दिल हो, मेरा बता हो, मेरा दिल अज़ हो गया धन कर दोφाज लवा सेह गुष karma जाओर मेरा बता है और कुछ काउम काईपनू जाओर आतर काईपनू तर कोच्छनू तर कर तिल जाओर दोग तर कर धन्नीम काईपनू रूपा रूप की है तू सुन तर सबसेत लूपत तो से कहता हूँ मैं दिल की तू है एंजल अन्राम मेरा तो रजनो रात मैं और तो है जगनो मैं हूँ आगे आगे और तो है पीछे पीछे अप्शन तुरा बस हो रहे तू है तो है तो है सिगनल पर यह पूँ चाहरो दिल तुछे लिख देओ सब देरे हाल में कारे दूँ आख इश्क सफर पे चलते चलते बोले हम मंजल मंजल तेरा ठिकाना मेरा दिल हो मेरा बता हो मेरा दिल आगे तो आगे यह यहाँ जो चुक जोगज आ गली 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 यह सब में बात दीजिए होवन पुत्र हनुमान की जै खुब तरक्की करने तुम्हारे पिता जी कहा है अरे आप अभी आ रहे हैं नमस्ते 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 यह बस जा ही रहें तो फिर मिलेंगे बाइए मैं जड़ा छोड़कर आती है अब कल से हम दोनों को डिक्समारना ऐसे अब गुरू रिसेप्टेंट में निया इस तरफ अब कॉंड़ाटुलेश्टिशन नव सर आपके साथ मैं कुछ पर्सनल बात करना चाहता हूं एम आई अलाउड इस टोके हैं थैंक यू आपकी माने अपना सब कुछ बेच कर यह जिम तयार करवाकर आपको दिया है इस अपने बेटे का सर जुकना नहीं चाहिए इसलिए उसने यह सब किया आपके लिए देखे सर आप इतने दिनों तक बिना किसी जिम्मेदारी के जीतेया हैं लेकिन अब तो आप सर थोड़ी सी जिम्मेदारी अपने सर पर ओड़ लीजिए आपकी जिन्दीगी में नया कोई आ रहा है जरा उसके बारे में भी एक बार सोच लीजिए इस तरह की बाते आप अपने स्टुडेंट से कीजिए आप मेरे साथ ऐसे बाते क्यों कर रहे हैं प्रोफेसर एम आपकी भावनें अच्छे से समझ अगर उसकी आखों से एक पूंद आशू भी निकला ना तो मुझे मुझे सेहन नहीं होगा सर पापा पापा उसके प्यार की बुनियाद पर खड़े इस जिम को अच्छी तरह से चलाईएगा सर प्लीज किसी भी बात को सिरियसली न लेने वाला वो लड़का उस दिन अपने पिता की बात को लेकर बहुत सिरियस हो गया रात को ठीक से सो नहीं पाया सुबह होने से पहले उसकी तकदीर ने उसके लिए एक सरप्राइज रेडी कर रख रहा है हाँ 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 एसा सप्राइज दोगे अरे सप्राइज यह नहीं है बेटा बाहर है सप्राइज सोल्जर की हाँ हाँ है सोल्जर की है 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 कांग्रेटोलेशन आपाइज नहीं भाई हापी बर्थ दे बोलना है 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 यह बेल्कुल सही कह रहा है बेटा आमी से लेटर आया है मैंने तो पास होने जैसा कुछ लिखा नहीं है नमस्ते जी आपको एक शुब समाचार देना है कैसा शुब समाचार वो क्या है ना जब से आपकी बेटी की मंगनी मेरे बेटे के साथ हुई है तब से उसका सब कुछ शुबी-शुब हो रहा है इट साइन आर्मी से उसका सेलेक्शन ओडर आया है आम सो प्राउड अफिम शादी की तारिक अगर हम चाहते हैं कि छे महीने के लिए आगे बढ़ा दें अगर आपको कोई दिक्कत नहीं है तो छे महीने कोई बात नहीं जी इंगेजमेंट तो होई गई है नो प्रॉब्लम ओल्राइट थैंक यू थैंक यू सो मज थैंक यू बेटा तु तो एक गाय तक की रखवाली नहीं कर सकता और अब देश की रखवाली करने जा रहा है फिजाई बाबा अरे वापिरे तो डर गया तुम मेरे लिए पपी लेकर आई हो हमा तर गयी मेरी तरब से ये तुम्हारे लिए बर्दे घिफ्ट है वा Igben शुन तुम्हारा पती बनने वाला हुँ जिम ओपन की है कल के दिन में शादी करके अच्छा संसार बसाने का छोड़कर कांग्रेजुलेशन बोल रही हो तुम कांग्रेजुलेशन बोल रही हो मतलब जयादा कुछ नहीं सीधा अपने बाप के पास जाओ मेरे होने वाले पती को आर्मी में भेज रहे हैं कल के दिन अगर उसे कुछ हो गया तो मेरा क्या होगा और तो और इस पपी का क्या हाल होगा ऐसे जोर से रोते हुए शुरूती के रेंज में आसू दिखा कर बड़ सीन क्रियेट कर दो बस सुनो मेरा आर्मी जाने का प्रोग्रम कैसे भी कैंसल कर दो प्लीज तो इस पपी के साथ और तुम्हारे साथ मैं खुशी-खुशी रहे जाओंगा मुझे डाउट है कि हमारी शादी होगी भी या नहीं तुम्हें ऐसा क्यों बोल रही हो तुम्हें हो कि अगर मिस्किया तो बिचानशा के नहीं मिलता है। अगर ऐसे में तुम आमी में नहीं क। हमारी शादी होगी या नहीं मुझेoup है मुसली चांसे कि नहीं होगी ऐसी बात नहीं है जानू सोचा था मैं ड्रामा कर रहा हूँ लेकिन ये तो मुझसे भी बड़ी ड्रामे पास है ऐसा है तो ये प्लान वर्क आउट नहीं होगा क्या जानू बिल्कुल भी नहीं जल्दी आना बेचा आखरी मुवेंट में तो कम से कम पार्टी चेंज करो ना प्लीज मा कभी अपनी पार्टी चेंज नहीं करती ये टाइम जोग करने का नहीं है इतनी सारे लोग तुझे चोड़ने आये हैं नहीं जाएगा तो कैसे लगेगा सुनिए आशिरवाद तो करना चाहते हैं खुश हो जाओ इस एरिया में मेरे बारे में जो कोई पूछेगा ना उसे स्वीट खिला कर खुश कर दो हां अच्छे से अपना काम करना और पूरा ख्यार रखना दूर से चाटा करना दूर से जंग लड़ने जा रहा हो पूरी फैमिली लेकर आगे अपनी कोई फैमिली नहीं है क्या ओ बच्चे जल्दी चलो टाइम हो रहा है आप उसी जानते हैं क्या सर पच्पन से ही सोल जा रहे बोल बोलकर पूरे एरिया को परिशान कर रखा था इसना है इसके चक्कर में मैंने अपना एरिया बदल दिया लगता इससे पीछा नहीं छुटे देखो मैं भी अपना पूरा परिवार लेकर आया हूं टाइम हों और बहुत जल्दी चलो है यह पकड़ नहीं ऑज यह दरी अुट चलो यह पकाड़ हुआ है जाओ है इट ना कावेरी सुबू के सामने तू बजा रहा है जबाब सब लोगों को अलर्ट रहना है सभी लोग अपनी कॉफी टी लेकर अपनी सीट पर आकर मैट जाएं आपना इस्टेशन नहीं है अपना इस्टेशन बहुत दूर है अभी आप आराम से सो रहे तो मैंने सोचा आपको क्या डिस्टरब करूं इसलिए बने आपको नहीं उठाया क्या कहा कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं मैंने आपके लिए खरी देदी दिखने में बिल्कुल चंबल के डाकू की तरह लग रहा है पुलिस वाले कुछ नहीं बोल रहा है हम लोग क्या करेंगे बाई तो फिर अपने सोल्जर्स को भीजो ना हां वो लोग अभी सोल्जर के लिए सिलेक्ट हुएं बने नहीं है भाई हाथ पर ठीक रहेगा तो ही ट्रेडिंग ले पाएंगे चोड़ो मुझे हां रहे हैं हम लोग वो क्या है भाई कि आपके जैसा कोई सोल्जर हो तो इसको बचा सकता है एक कोशिश करके देखो भाई अगर मेरे सामने कोई भी आया तो उसे जिन्दा नहीं छोड़ूंगा है अलो हमारे भी हाथ पर इंपोर्टन्ट है चाहो तो तुम ही जाकर बचा लो अभी रेल्वी स्टेशन पर हूं आधे घंटे में प्रहुच जाओंगा ठीक सिर समझा देना हम से टाराएगा तो वो बचेगा नहीं कि चुड़ों कि अधे नीचे करो ए बच्चा तू जानता है किससे टकरा रहा है कावेरी सुबू का दूसरा नाम मौत है मुर्गा चिलाता है तो सुबा होती है बिल्ली चिलाती है तो अशुब होता है लेकिन जब ये सूरिया अपने उंगलियां बजाता है तो सामने जो भी खड़ा है उसका नसीब हमेशा हमेशा के लिए खराब हो जाता है उड़ागो इससे बोल्स गेट इंसाइड अब मैं बार क्यों करा हूँ अथ्टो पूरी सटक गई है मेरी एई खात्म कातो झाल आए्ट। आए्ट। अघ्ट। हुए एगफ एगधिन, हुए एभ एग पाफ एग एगाध्यू थे बारे करो झाओ चल कर ठाल कि अखिए पार सौरी भाइ लेकर जाए बॉस ऐसे ले जाए यह यह साने जाए है मुझे कोई दिख्कत नहीं है सॉरी बॉस वो उठेगा है नहीं है आराम से सो चुका है थैंक्स की जरूत नहीं है और पॉपरे मेरी ट्रेन निकल रही है एनिवेज बाई ए उठो आखे खोल कर देखो उठो सुन रहे हो ना देखो मुझे तुम पूछ रहे थे ना मेरा प्रेमी कौन है प्रेमी कौन है तो गौर से देखो यह है मेरा प्रेमी हाँ मैं इसे ही प्यार करती हूँ कौन है यह लड़की क्यों इसे अपना लवर कह रही है इन दोनों के बीच में कौन सी लव स्टोरी है यह ऐसे सेख उस सवालों के जवाब आपको मिलेंगे आफ्टर कि अब करें आप है कौन और मुझे अपना लवर क्यों बुला रही है और वो लो कौन थे अब आप से ही तो पूछ रहा हूं रुकिये वा अरे से रो क्यों रही है यह क्या टर्न हो गया लाइफ में अच्छे अब कहां गई है मैडम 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 अरे यह क्या कर रही हो सुसाइट कर रही हो अरे मेरी बात मानो आत्महत्या करना बहुत बड़ा पापे पता नहीं है क्या मेरी बात मानो जरा मेरे बारे में तो सोचो अगर आपका कुछ भी हो जाए तो अरे रे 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 र मुझे फांसी हो जाएगी अगर आपको कुछ प्रॉब्लम में तो मैं मदद करूंगा ना आपकी इसलिए पहले शांत हो जाएए बैठकर आराम से बात करते हैं आई आई आए अरे हाथ दो ना हाथ दो मेरा यकीन करो हाथ दो हाथ दो ना आओ बोलो क्या प्रॉब्लम है आपकी मेरा नाम हांसिका है यह आसु पोच कर भी बता सकती हो ना पहले आसु पोच लो आस्पास के 100 गावों मेंसे सिर्फ मेरा ही खांदान है जो गरीवों की मदद करने में विश्वास रखता है हमारी और शेर खांदान की दुश्मनी है फिर भी मैंने उसी खांदान के एक लड़के से प्यार किया और वह लड़का मुंबई में काम करता है मैं भी मुंबई ही तुम्हारे लवर को फोन करके अभी तुम उसके पास जा सकती हो ना कल शाम को संजे किसी काम से दुबई जा रहा है आने में उसे एक हफता लगेगा अरे इतना ही ना तो उसके लिए सुसेट करने की क्या जरूद है तब तक अपने फ्रेंड के पास जाके रहो अच्छा बस एक हफता रुख जाओ अपने फ्रेंड को सारी बाते बता दो और उसके बाद अपने लवर के साथ भाग जाओ मेरे घरवालों ने रिष्टा देख लिया है वो लोग मुझे ढूंड कर मेरे शादी करवा देंगे मर जाना चाहती हो ऊपर कोई ढूंडने तो आएगा नहीं अभी चली जाओगी तो भागी हुई लड़की वापस आगे यह सोचकर खुश हो जाएंगे सब और एक हफते के बाद थिर से भाग जाना अरे एक हफता पहली तो भागी थी अभी वापस भाग गई उसकी तो आदते भागने के ऐसे सोचकर सब लोग चुप हो जाएंगे देखो टेंट में फॉर्स टाइम होते हैं तो बहुत दुख होता है लेकिन बार-बार फेल होते हैं तो कुछ नहीं लगता और फिर लोगों को भी तो आदत हो जाती है कि मैं आब ही जान देदू आहरा तुम मर जाऊगी तो मैं चला जाओ कि यह सब जरूरी था क्या जरूरी था क्या था लेकिन प्लीज मुआ गया कारोण हलो इतना जल्दी पहुंच गया तू नहीं और थोड़ी देर लेट होगा लेकिन मुझे डाउट आया है पहले उसे क्लियर करो पहुंचने से पहली ही डाउट है अचा ठीक है पूछ रोड़ पर एक लड़का इंटरव्यू के लिए जाता है और एक लड़का होता है जो सूस का धर्म है लेकिन मरने वाले को बचाने में उसकी खुद की लाइब बर्वाद होगी उसका क्या ममी देख बेटा अपनी जिंदगी बनाने के लिए भगवान हजारों चांस देंगे मगर दूसरी की जिंदगी बचाने का हमें सिर्फ एक ही चांस मिलता है तो मरने वाले को मरने वाले को बचाया तो बॉर्डर पर गन पकड़कर जो देश की सेवा करने के लिए उनकी जितना पुर्णे मिलेगा क्या अफकॉर्स ओके ऐसा ही करता हूं बाई बॉर्डर गन ही हलो हलो इसका मतलब हो आमी में नहीं जाने वाला मेरे भगवान ने मुझे रास्ता हो उससे क्या होगा तुम भी सेव और तुम्हारा लवर भी सेव ठीक है ना सुनो गाउं का नाम क्या है लक्ष्मेंट तीर्थ मैंने बोला था ना कि मुझे जमीन दे दो तुम्हें पैसे मिल जाएंगे लेकिन तुम लोगों को पाच्चर भी चड़ गई है मैं वादा कर चुका हूं कि इस जमीन पर एक फैक्त्री खड़ी होगी और हमारे खांदान का किया हुआ वादा कभी डलता नहीं है तस दिन का क्ते रहा हूं यहार खत्म होने के बाद्मीन देकर पैसा ले जांव कर सकता है लेकिन میरे दादा के सामने कभी कर सकता क्योंकि चूछे माफ कर सकता है लेकिन मेरे नहीं कर सकता है जोड़ अच्छा मैडम तुमको लव कैसे हुआ तुम्हारी लव स्टोरी तो बताओ समझो तुम्हारे घरवालों ने मुझसे पूछा कि तुम दोनों का लव कैसे हुआ तो मैं क्या बोलू इसलिए इंफॉर्मेशन होना जरूरी है ना अगर तुम्हें नहीं बताना है तो जान दो म मैंने पूछूंगा अच्छा यह बता तुम्हारी पढ़ाई कहां तक हुई है कहां पढ़ी हो मैसूर में मैसूर हमारा ही तो बेल्ट है वैसे मैं भी एक कानी सुनाता हूं उसे ध्यान से सुनो फर्स टाइम कॉफी डे में देखा नेक्स टाइम बस में देखा थर्ड लेकिन बाद में हा बोल दी हां है का तुम्हारा गाँ दिखी नहीं रहा है थोड़ी दूर चलकर जाना होगा क्या बात है तुम्हारा गाँ तो कलर्रफुल लग रहा है यहां मेला चल रहा है ग्या? ओ कौन से भगवान का लक्षमी नर्सिम्हा स्वावर्ण सिंग निवास ओख अरे कमाल है यहां तो कोई दिखी नहीं रहा है पूरा खाली खाली लग रहा है इतनी बड़ी हवेली लेकिन कोई रहता है कि नहीं इसमें अपाजी वो आ गया वो आ गया अरे कौन आ गया केमपत सीनो मुणवा पकलो आ गया जो गया गया जो आ घूँ जो ए घूँ आ मैं शो ऑगाभार आ दोच दादाजी आपनगा जी के स्वागत में जैड इस वक्त यहां क्यों आ गए सर आप मेरे लिए भगवान की तरह आये हैं अगर आपको आने में दो मिनिट भी देर हो जाती तो पता नहीं यह लोग मेरी जान ही ले ले लेते करेक्ट टाइम पर आकर आपने मेरी जान बचा ली थैंक्यू सो मज़ सर मैं चलता हूँ बाई सर उन्हें रोकिये ना सर आप लोगों का इतना बड़ा दिल होगा मा कसम मुझे पता नहीं था मैं तो पहली बार देख रहा हूं सर इन्हें रोकिये ना सर आप से रिक्वेस्ट है फ्लीज इनको गन नीचे करने के लिए बड़े घर वाले जो लोग होते हैं वो अपनी बेट चोड़ो मैं तो जा रहा हूं मुझे फोन आया था सर आपकी बेटी से शादी करूंगा तो पूरा स्टेट ही नहीं इस देश के किसी भी कोने में रहूंगा तो मुझे मार के टपका देंगे ऐसा बोला था सर हां कौन वही सर जो आपके दुश्मन है वह लोग हां सर चार- जान इंपोर्टन थे बाइस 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 सब्सक्राइब जब यह लोग इतने स्ट्रॉंग है तो पता नहीं सामने वाली पार्टी कितनी स्ट्रॉंग होगी है भगवान मेरे शिव भगवान लुग जाओ इधर आओ सर हमारे घर की बेटी किसके साथ जीएगी किसके साथ घर बसाएगी इसका फैसला करने वाले हम हैं सर तुम दोनों का प्यार मुझे मंजूर है जाओ अंदर ससुर जी आपने ठीक नहीं किया अगर आपको आने में थोड़ी देर होती तो मैं उसे शूट कर देता चाहे कुछ भी हो जाए मैं अपनी बेटी की शादी उससे नहीं करूंगा नहीं करूंगा नहीं करूंगा अपने घर का कपड़ा अगर काटे पर गिर जाए तो उसे सम्हाल कर निकालना ही बुद्धिमान का काम है वो छोड़ कर जाने को तैयार है और अपनी बेटी के रिष्टे की बादचित भी हो गई है तो हर खत्म होने तक चुप-चप बैठे रहा हां खाना खा लिया हां खा ल शुझारोब लोगए अरे बाई ये सब क्या चल रहा है इसे भोवी क्रिडा कहते हैं वो जो मटका है उसे जो मादमी पहले फोड़ेगा उस गाउवाले का सारा हक मिल जाएगा ये इतना भैंकर तरीके से क्यों बता रहे हो भाई ये बात और भैंकर है कैरेक्टर में इतना डरा रहे हो यार कमाल है जो जोushi बता रहे हो गाँवाल है कैसा वोर इतना फिर हो है रहे हो ज़िदा थाmış डाँ इस बार भी शेर खांदान का लोग जीते हैं अरे रेफरी भाई ये युद्ध कैसा ये कैसी दुश्मनिय को समझाओ यार ये बहुत बड़ी कहानी है बेटा तो वो कहानी छोटी करके बताओ ना करीब ठेड़ सौ साल पहले पुराने मैसुर्श शहर से दो प्रतिष्ठित खांदान के लोग यहां पर आये थे पहला खां सिंग खांदान के लड़के की शादी जमीदार शेर खांदान की लड़की से हुई हाँ ठीक है हमारे अपाजी के तीन बच्चे थे एक लड़का दो लड़की उनका बेटा भगवान का रूप जंता की सेवा ही उनका धार्म और जमीदार का भी एक बेटा और एक बेटी ब बहुत प्यार करती थी, अपने भाई के बेटे के साथ अपने बेटी की शादी करवाना चाहती थी, मगर ऐसा नहीं हो सका, अम्मा जी की बेटी ने अपनी सारी बाते भाई को बता दी, वो धर के खजानची से बहुत प्यार करती थी, भाई को अपनी बहन से बहुत प्यार थ बिना कुछ भी पूछे भाई ने अपने बहन के प्यार को स्विकार कर लिया और बिना कुछ बताए खजांची के साथ अपनी बहन की शादी करती और ये शादी लक्षमी नरसिम्ह स्वामी के समक्ष हुई और दूसरी तरफ उस लड़के ने इसे अपना अपमान मान कर दो ल लेकिन मेरे पूरे खांदान को खत्म कर दिया तुम तो न्याय करते हो ना वह इसका न्याय करो न्याय को भगवान मनने वाला खांदान है हमारा हम न्याय से पीछे नहीं अटते इसी पल से हमारे दोनों बच्चे हमारे लिए मर गए उन्हें काओं से तड़ी पार कर रहा ह अपनी जायदात का आदा हिस्सा मैं शेर खांदान को दे दूँगा उस दिन से भाई और बेहन का रिष्टा तूट गया सारे संबंद बिखर गये बेटा उसके बाद कहां चला गया कुछ भी पता नहीं चला उसके बाद गाउवाले हमेशा आपस में जगरते ही रहे सारे अब कोई रखत पात ना हो इसलिए दोनों खांदान के लोगों ने आपस में समझोता किया और ये तैवहार मिलकर मनाते हैं बस यही कहानी है यह कहानी है कहानी नहीं बखवास है बस बस जए अंजनी माता हनुमान के भक्त हो जिंदिगी में कितना उखाड़ पाए हो पढ़ाई पढ़ाई हाई स्कूल फाइनल यर फेल सर सीधे बोलो कि एसे सी फेल हो बड़ा आये लव करने वाले ये बताओ काम क्या करते हो काफी डे में काम करता हूं सर काफी डे में सप्लायर बरतन ए सुन लिया ना तीन सो घर वाला बड़ा खांदान है हमारा इस सामराज्य का दामाद बनने वाला काफी सप्लायर बरतन घीसने वाला है अपनी बेटी की शादी मैं इससे नहीं होने दूंगा और नहीं इसके साथ मैं खाना खाऊंगा कोई भी दूंगा मिला था इसे चलो समय हां से अब आम सॉरी कोई बात नहीं हम किसी की इज़त करे या ना करे लेकिन खाने की इज़त तो हमेशा करने ही चाहिए दुनिया में हर इंसान कमाता है तो किसलिए कमाता है खाने के लिए लिए ना नो प्रॉब्लम तुम खाओ ना यह प्रॉब्लम तुम तुम खाने के लिए लिए तुम खाने खाने के लिए यह तुम खाने की इज़त की बाहता है कि … कि है अरे यह सब चल के रहे है यह यह हमारे गाओ के कुछ्छ ती है ने यू मेंन डवो डड़ी याँ में चिते का मोई बाल की उठाए गाइगा आफ है कि छोड़ना नहीं उसे है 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 कि तो है हुआ है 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 कि देखा किुम में अबंवागागागागागागा कि खाना खाते समय मैंने आपका बहुत दिल दुखाया मुझे माफ कर दो ससुर जी ने मुझे बहुत डाका कोई बात नहीं सर कि मुझे हरा ने बाला कोई नहीं है कोई हो सामने आाए जो इसलों सकता है और यह कारिक्रम है ऐसे कारिक्रम में तुम फटे वे कपडने पहन करायों ह्पर आईगा हरा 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 गाइगा यह लड़ेगा तुम से अब तेरी खायर नहीं, तुझे धूल चटाने के लिए मेरा ये सिंग हा रहा है सिर्फ मेरे खांदान की लड़की से प्यार करने से कुछ नहीं होगा, इस घर का मान सम्मान भी तुझे बचाना होगा अगर तुम जाकर उससे नहीं लड़ोगे, तो मेरे ससुर जी की इज़त चली जाएगी, और उन्हें अपनी इज़त जान से भी प्यारी है, अब जाओ, बली चड़ने वाले बकरे अब शुरू करो, बजाओ रेव, सब ताली बजाओ, बजाओ, बजाओ उसी में कहा, मैं लड़ूँगा, आपकी इज़त बचाओंगा आजमाओ, आजमाओ चिन्दा मत किजिए ससुर जी में कहाः, दरा या, नहीं तो तुछी जीतेगा घुए अरे बहुता हो जीतेगा अजा है और बच्ची भी जागे त्याव अजा बहिया बहिया उठोना प्लीज भाईया उठोना उस भगवान को हमारे गाम वाले उठाए ऐसा चाहिए शातियों में आप्यों आपी बजाओ रेन अगाडा कर दो कर दो आप Ciao कि अा भा जाद मैं आप्यों अजा आप कि Ay ho, आप्यों कि अजय को पर दो कि अजय को यह को या जो इसे हराने की हिंमत रखता है कि अजय को इस हुआ। भूरी तुमसे मिलके मैं खुद को, मैं कौन हूँ मैं जानू ना, मुझ पे जादू हुआ तेरा गहरा, हर पल तेरा अब है पहरा। उत्रे गगन से मेरे ले, सपने हजारों ने के तुम, मेरे गगन का उचंब है तुम, और मैं सैचन तेरी चादेरी हुआ। He is a love musician, don't fall in love, don't fall in love He is a love musician, don't fall in love, don't fall in love मैं तो ना जानू मुझे को हुआ क्या मैं हवाओ में उड़ती फिरू है वो हवा तू जिसके खुश्बू क्यानू था। लेक में तू महकू तुम से है मेही वासता जैसे मनिजिल का रवा रासता यकपल तेरी बिन मैं न हूँ तुझको ही अपना रब मानू तुझको ही अपना सब मानू चनवों जनम मैं तेरी बनू He is a love musician, don't fall in love, don't fall in love He is a love musician, don't fall in love, don't fall in love Потомуif, don't fall in love, don't fall in love I never know what you mean No you know anything I want to make I tell you me, I sound that I셀 और तुझे ही तो मैं निहारू दूपल मेरा तुही रम्हा मेरा जीने की तुही मजा पिया तुमसे जुदाना कभी मैं रहू दिल से हवीशा तुम पे मरू हर पल दुआ में तुझे ही मागू तुरे मेरा तुको जगू ही इज लव मैं जशेयर दो फॉर लमव दो कॉल इंवब ही इस लव ब्योजेशी दो फॉर इंव जशेयर दो फॉर आफ दो वह जआ फॉर आफ यह हमारा अम्रित्यश्वार स्वामी का बंदिर ओस्टॉ ओव वाह । है क्या यहाँ को यहाँ खेल शुरू होने वाला है क्या गेम के बारे में इंफॉरमेशन दे दी होती तो मैं भी तयार हो जाता ना अब तो मैं एकदम सब मिलकर मुझे सूली पर चाड़ाना चाहते हो मुझे तो पहले समझ आना चाहिए था कि तुम लोग कुछ ना कुछ तो आया था मैं देखा जाए तो अपनी मंगनी का नाम सुनते यह मुझे अभी नहीं करनी जित करके दर्वासा बन करके कुंडी लगा कर रो रोकर बेहाल होने की बजाए उल्टा इस तरह श्रिंगार करके मेरे सामने कडियो लड़का तो बुद्दू है लगता है बली का बकरा तुम तो मुझे बसाना चाहती हो ना लेकिन मेरे तैयार होने का कोई सीन नहीं है किसी दूसरे की प्रापर्टी का मैं की ओनर बन जाऊ हूं मैं तो अल्रड़ी एंगेज हो चुका हूं यह रहां इंगेजमेंट रिंग अगर चाल तो यह सारे सवाल मुझे तुम से पूछ करने के लिए हैं सच कहाना मैने अब मैं स्यॉसाइड करणों खरती है हर ना लेकिन आसू नहीं तुम को कहां से आ जाते है पाणी को कहां कहां छुपा कर रखती हो तप्टप करके घरती है ज़ा अने बात कहां जा रहे हो मुझे उनसे कुछ बात करनी है और उनसे क्या बात करनी है कमाले हमसे बीना इंगेजमेंट रखेंगे तो मैं कर लूँगा क्या कैसे नहीं करोगे मैं शादी के लिए मान गया यहीं बड़ी बात है अब क्या सब कुछ हम तुम से क्या हो रहा है दमाई बाबू कुछ नहीं ससूर जी इसके नौक पे एक मख्य बैठी वी थी बस वही उड़ाने के लिए मैं कह रहा था रही जूड बोल रहा है क्या हुआ बेटा कुछ नहीं सर पूछे बिना मंगनी इसलिए मैंने बेटा आज का दिन बहुत अच्छा है मु अगर अभी मैं गुसा हो जाऊंगा तो तुम्हें प्रॉब्लम हो जाएगी अब तक जो भी किया ना वो साब व्यर्थ हो जाएगा इसलिए अभी अंगुठी बदल दी तो शादी तो नहीं हो जाएगी ना इसलिए तुम भी दिल में कुछ मत रखो और मैं भी दिल में कु जब दिल से दिल मिलते हैं तो रियल इंगेजमेंट होती है अब जी की पूती के मंगनी के खुशी में बेटा ये इस मंदिर का पुराना रिती रिवाद है इस नंदी के बीच से सौामी का दर्शन किया तो जिन्दगी बर खुश रहोगे ऐसे इस मंदिर की वर्जु से माननेता है अगर यह सब मेरी लबर को पता चल गया तो पता नहीं वो कितनी नाराज हो जाएगी बहुआद योरी बेटी, मेम्स आपके फ्रेंड, तुले के नाम, सूरिया है मेडम, ओ, हाई, नमस्ते, क्या है ये, मैं जो चाहती हूँ, तुझे भी वही चाहिए, हाँ, मैं क्या करूँ, तुम जो भी चाहती हूँ, वो मुझे भी सूट करता है, आहाँ, कॉंग्राट्स, ये, गुरुक्षेत्र की धर्ती, कि तुझ में आकर मिलना ही है हम सब की नियती, मेरी जिन्देगी में अभी रामायन शुरू होने वाला है, और मुझे यहाँ बैठकर महाबारत देखना पड़ रहा है, ये भी आ गई, तुझ कैसे समझाओ इसे, तुम खुश हो नहीं, हाँ, खुश हो या नहीं, ये पूछ रही हूँ, मन चाही चीज मिलेगी, तो खुश कैसे नहीं होगी, जब कॉलेज में थी, तब बिना पूछे मेरी बुक्स ले जाती थी, सर्फ बुक्स ही है, ये सोचकर मैंने जाने दिया, मेरी पसंद की हुई साड़ी जुम, मैंने खरीदी थी, वो बिना पूछे ले गई, मैंने कोई बात नहीं, तुम्हें तो आदत है, मेरी पसंद की हुई चीजों को लेने की, चीज, मैं चीज हूँ, अभी और क्या-क्या सुनना पड़ेगा, तुम दोनों में प्यार कैसे हुआ, अपनी लव स्टोरी बताओ, प्लीज बताओ, मैं आपके हाथ जड़ताओ, अपनी यह मुझे कॉफी डे में दिखाई दिये, उसके बाद बस में, थर्ट टाइम बस टॉपर दिखाई दिये, पहले तो मैंने इन्हें नहीं देखा, फिर अचानक बारी शुरू हो गई, तो इन्होंने चाता दिया, फिर मैं बैग भूल गई थी, तो इन्होंने बैग लाकर और एक दिन आकर I love you कह दिया, पहले मैंने कहा, फिर बाद में कहा, तो इसने प्रपोस किया तुम्हें, पूरा खतम, अरे ओए, इसने तुमसे तुम्हारी लव स्टोरी पुछी, तो तुमने मैंने जो बूलो, वो क्यों बताया, और क्यों मुझे इस तरह फसा रही हो, बेबी, बेबी, stop बेबी, are you crying, बेबी, आसु आने जैसे कुछ भी नहीं हुआ है, बेबी, सच कह रहा हूं, मैं सब बता दूँगा ना, तो तुम समझ जाओगी, मैं सब कुछ समझ चुकी हूँ, कुछ पताने की ज़रत नहीं है, आमी जाने का बहाना करके, यहां कर इंगेजमेंट कर ली, मुझे छूट कहा तुमने, हाँ, रोज तुम्हें कॉल करके परिशान हो रही थी मैं, और तुम हो की मोबाइल स्विच आफ करके खुश्या मना मैं उसे कैसे गुम कर सकता हूँ, मैंने तो अपने जेब में रखी है, यह देखो, लड़कियों की फीलिंग्स के साथ ऐसे कहते हो, जब मेरे प्यार से दिय हुए पापी को तुमने लेने से इंकार कर दिया, मुझे समझ जाना चाहिए था, कि तुम्होरा पर आमने विश् चलने कल, बेबी, आप अधिकना प्रेंड़का, लव इस ग्रेटर देन फ्रेंडशिप, एंद आम अधिसपॉंटेद लवर, तुम्हारी इजट को होलसेल में जाकर बेच दूँगी, जैसा मेरे साथ हुआ ना, वैसा किसी के साथ नहीं होना चाहिए, और मैसा नहीं होना पूरी दुनिया को बदा दूँगी, बैठो, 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 बैठ जाओ, अरे, आसमान में देखर ऐसे नक्षतर क्या गिंद रही हो, कुछ तो बोलो, मेरी लाइफ खत्र में बोलो लो इसे, उसके साथ क्या बात कर रहे हैं, मेरे साथ बात कर, मैं गौरी, होने बाले पती को ऐसे नहीं बोला करते हैं, तु और होने बाले पती, टू पती नहीं है, घार्य, अहाट लव यू गौरी, टूट, टूच मे, फूख गौरी, जी वाघ, उसक करते हूं, भूरी, एफ रहे हाट अख हौरी, जीन जीन दुख लव यू लाइप काउंट करें गौरे तुम्हें कैसे समझाना है यह मैं बहुत अच्छे से जानता हूं अच्छे से जानता हूं मैंने का ना तुम जीटर हो मेरे सामने तुमने इसे किस किया जब मैं नहीं रही होगी तब पता नहीं क्या गया होगा तो तुम नीचे बढ़के तो इसे दे दिया अच्छे अच्छानल वालों को बिलाओंगी है हाई गौरी गुड मॉनिंग अरे बैग लेकर कहा जा रही हो गाउं जा रही हो अरे त्योहार हो जाने दो दोनों साथ में चलते हैं तुम यहां पर रहो तुम्हारे ससुर का घर है मेरा नहीं यह बहुत ज्यादा हो रहा है इस खेल को फूल स्टॉप लगा और आओ मेरे साथ आओ अरे तेरी तो चलो मेरे साथ अंसी का यह सब क्या है यह क्या कर रही हो तुम्हारे लव की मैं हेल्प करने आया था तो यहां पर मेरा लव बिकड़ गया है मैं कल से बहुत परिशान हो रहा हूं मेरे एक्शन का तुम्हारी ऊपर कोई रियक्शन ही नहीं हो रहा ह तो यह मुझे बचा कर यहां ले आए संजय के मुंबे से आते ही मैं उसके साथ चली जाओंगे आप सुन लिया ना समझ गई ना और अब तो मुझे पर यकिन आ गया ना और मैं तुम्हें चोड़कर कहीं नहीं जा सकता यह पता चल गया ना अरे हंसी का तुम्हारे लवर को क्या करना चाहती हो तुम किसी दूसरे से प्यार करती हो तो फिर इसके साथ मंगनी क्यों कि तुमने उस खांदान में आखिर संजय नाम का लड़का कौन है तु जरा बता मुझे तुम इतना जूट क्यों बोल रही हो बता बता मुझे मारो दादी और जोर से मारो हां मैंने सब छूट बोला है मैं किसी को नहीं चाहते हूं मैं जान बूच कर नाटक करके इसे यहां लेकर आई हूं मगर मेरे लिए नहीं आप लोगों के लिए इसे आप लोग क्या समझ रहे हैं यह आपके बेटे का बेटा आपका होता है विजय सिम्मा रुद्रप्रताब जी का एक लौता बेटा सोर्य रुद्रप्रताब यकिन नहीं हो रहा है ना दादी मैंने पहली बार इसे इसके इंगेज में मिले खाता इसके माता-पिता की बाते मैंने सुन ली थी सिंह खांदान कितना बड़ा है जानती हो इतने बड़े खांदान का लड़का है यह उन लोगों को बिना कुछ बताए तुम यह मंगनी कर रहे हो यह बात मुझे बिल्कुल ठीक नहीं लग रही है आपको मैं हजार बार क्या चुकी हूं ऐसी बाते मत कीजिए वह मेरा ही मेरा बेटा है मेरा अपना बेटा है मैं अपनी मर्जी से उसे नहीं भेजूंगी अगर वह चाहे तो तुम उससे ले जा सकती हो रोज उस फोटो के सामने आप शबरी के तरह इंतजार करती है ना अब वापस आने के लिए आपका बेटा नहीं रहा हूं इसलिए मैं आपके है मैं यहाँ पर लाए हूँ जब यह प्यार करने वालों को मिलाने के लिए रिस्क ले सकता है तो अपने लोगों को मिलाने के लिए बेंसे यहाँ राय हूँ यहाँ जरूर करेगा दादी मुझसे बहुत बड़े गलती हुई है मुझे मारो मुझे गलती हुई है मुझे माफ कर दो मा अब उस गलती को मैं ही सही करूँगा और अगर मैं यह काम नहीं कर पाया मा करें है तुम मेरा बेटा आकर करे गाँ कर शुर्याद को मेरी बात तो सुर्याद तुम चाहाओ तो यहीं रुको मैं तो जाओगा और ने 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 लाइफ में जितने भी लोग मिले सारे के सारे फ़साने वाली मिले जिए ची चीए क्या कर्में मेरा आञा वह सुर्या सुर्या सुना तो हलो आन्टी एक मिनिट सूर्या तुम्हारे माझा फोन है हेलो सूर्या मुझे पाफ कर दे बेटा इतने दिनों तक तुछ से जूट चपाने के लिए वो लड़की जो के रही है वो समसच है तो उसी कांदान का मेंदर है कि मैं तुझे वहां नहीं वेजना चाहती थी बेटा तेरी तक्दीर खुद तुझे वहां लेकर गई है अब तुझे अपने पिता का एहसान चुकाना है अगले चार दिन तक तुझे उस पिता का बेटा बनकर जी उस दादी का पोता बनकर जी नहोगा बेटा उस स्वंश का उत्तराधिकारी बनकर जी उन दोनों परिवार को एक कर दे बेटा अब तेरे बाहर रहने का सिर्फ एक उदेश है यही तेरा करताव्य है और तुझे ये पूरा करना ही होगा बेटा अन्सिका जी मुझे अपने घर में लेकर चलो कर भी ध्याओ जाद लेटान Sाथ को भी तेरे बaching, हमपना सुमझा जी है उड़ता का में हो श्रेटा लेए साने जी होगा अगर आप खामोश रहेंगे तो कैसे होगा उन लोगों ने मंदिर की जमीन भी नहीं छोड़ी आप कुस तो कीजिये मालिक कम से कम उनसे बात तो कीजिये ठीक है मैं हॉस्पिटल से बोल रहा हूं, दादा जी हॉस्पिटल में है घॉस्पिटल में है मैं और दादाजी उन लोगों से मिलने के लिए गएठे और आज जमिंदार किसी से भी नहीं मिलने वाले है अरे मालिक मेरी वज़े से आपको आना पड़ा मैं बहुत शर्मिंदा हूं मुझे माफ कर दीजिए कितनी बार कह चुका हूं कि हमारे रास्ते में मत आया करो आज आपका टाइम खत्म हुआ का मिलेगा वो अच उनके गांबते वहार है वहीं पर होगा वो इस शक्ती पीट में बैठकर सर पे हल्दी का पानी डार कर मन में जो भी मनत मांगेंगे तो देवी उसे पूरा कर देती है देवी मा आज तक मैंने आप से कुछ भी नहीं मांगा इतने सालों बाद मेरे एक दादा है ये मुझे पता चला उनके प्राणों की रक्षा करना बस यही इच्छा है कुछ ती में जीत किया तो सारी दुनिया जीत जाएगा इस बात के भ्रम में मज जी किसी आदमी से पंगा लेने से पहले वो आदमी कौन है कहां कहां उसका खांदान क्या है ये जानना जरूरी होता है पूरे गाउं वाले हमें शेर खांदान कहकर बुलाते हैं सालों से हम लोग यहां पर राज करते आ रहे हैं पूरे गाउं में हमारे सामने कोई खड़ा नहीं हो सकता इतना ही नहीं पूरे राज में तु जाकर किसी से भी पूछेगा ना तो हम लोग कौन है तुझे मालूम चल जाएगा लक्षमे नई बेटा पीछे अट जा तेरे खांदान के बारे में पूछो तो तुझे बताना पड़ता है लेकिन मुझे देखते ही लोग समझ जाते हैं चीते के पास तेजी होती है शेर के पास गंभीरता होत ही है लेकिन इस सूरिया के पास तीनों चीज़ें हैं मेरे गाओं में मुझे सोल्जर कहते हैं अगर तु सोल्जर तो बॉटर पे जा करके बंदूख चलाना अरे बेवकुफ रोज मा के बारे में सोचने वाला बेटा भी सोल्जर है बेटे को देखने वाला पिता भी हर दिन हर पल अन्याय के विरुद लड़ने वाला हर इंसान भी तो सोल्जर ही है मैं सोची रहा था कि बॉर्डर पर जाने वाले इंसान को भगवान ने यहां पर काई को छोड़ दिया डिसाइड हो गया है मुझे तो बस युद्ध करना है चाहे वहां हो या फिर यहां पर अब तू तयार हो जा बेटा तू ही पाकिस्तान मैं हूँ हिंदुस्तान बॉर्डर तुम पार मत करना मैं ही पार करूँगा जाओ आजा जाओ माई पार जाओ जाओ भी पार जाओ कि लाइफ में सब को बर्थ डेट तो याद रहती है लेकिन किसी को डेथ डेट पता नहीं होती लेकिन तेरी डेथ डेट मैं बताता हो जब तक वो सांस लेते रहेंगे तब तक तेरे जान की वैलिडिटी है जिन्दा रहोगे तो कही और भी प्रपर्टी बना पाओगे यह जमीन के बेपर किसानों को दे दो कुष्टी में हवारे आदमी को हराने के बाद ही उसे खत्म कर देना चाहिए था उसे चोड़कर बहुत बढ़ी गल्ती हुई इसको मारा उसने उसकी इतनी हिम्मत हो गई है शेर खांदान का नाम सुनते लोग डढ़ने लगते हैं सब लोग अपना सर नीचे करके बात करते हैं उसने स्थर उठाने के हिम्मत कैसे की उसकी गर्दन काटकर अगर इस दरवाजय पर उसकी गर्दन नहीं टाएंगी तो मैं शेर खांदान का बेटा नहीं आजाओ विक्रम हां त्योहार तक रुख जा उसकी मौत मैं भी देखना चाहता हूँ मेरे खांदान को बचाने के लिए तुम्हारे अंदर सारे गुण मौजूद हैं इसलिए मैंने अपनी पोती की शादे तुमसे करवाने का फैसला किया मगर तुमने सब के सामने मेरे खांदान को लज्जत कर दिया उस समय जो वह छोटी सी गलती हुई थी उसकी वज़द से आज तक दुखी हूँ अब फिर एक और गलती करके ऐसा मत करो कि मैं अपनी मौत तक दुखी रहूं इतना ही रहने दो फिर कभी ऐसी गलती मत करना जाओ कल सुबा में यहां से चला जाओंगा एंबिशन चेंज दादाची निंग तो कहा है ना क्या कहती हो बुजूर्ग इंसान है अगर गुस्से में दो बाते बोल दी तो एड़्यस करना होगा ना अरे क्या एड़्यस करना होगा प्रैक्टिकली जीना सीखो कितनी उम्र है से इंजॉइ करती रहती हैं और तुम्हें देखो तो तुम दादी भाई इन सब को मिलाने में लगी हुई हो अरे तुम्हें इतना सीरियल की तरह होवरेक्टिंग करने की कोई जरूरत नहीं है कैसी बात कर रहे हो तुम जब से तुम से प्यार किया है कोई गिफ्ट मांगा है क्या नहीं ना तो इसे ही गिफ्ट मान लो प्लीज यार मेरे लिए इतनी हेल्प कर दो ना वो लोग है यह पांडव लोग है और मैं श्री कृष्ण परमात्मा दोनों को मिलवाऊंगा है चल निकल यह तो कभी सीरियस ही नहीं हो सकता चलो ठीक है तुम कहते हैं तो एक लास यह क्यों इतना बडा लोगकर ओपन करने के लिए छोटे से की जरूरत पढ़ती है ना उसी तरह बड़े समस्या पोई सोल्यूशन होता है जो शक्ति से नहीं होता उसे युक्ति से करना पड़ता है प्यार से प्रॉब्लम स्टार्ट हुआ है तो प्यार से ही उसका एंड करना होगा या बेभी वो भी मेरे स्टाइल से कौन है वो लड़की ये शेर खांदान की लड़की है यलो आम को देखकर खाना चाहती हो तो उसमें कोई गलत बात नहीं है एक्सप्रेस करना सीखो मेरा भी आपकी तरह सेम कैरेक्टर है इसलिए एक्सप्रेस कर रहा हूं एक्चली तुम्हें पहली नजर देखते ही मुझे तुमसे प्यार हो गया है लवेट फसाइट डरो मत मैं ऑपोजिट पार्टी का होकर भी आपसे प्यार करता हूं कह रहा मैं आपको पसंद करदा हूँ तो आपको भी मुझे पसंद करना ही है ऐसा तो कहीं लिखा हुआ नहीं है ना जरस्ट एक्सप्रेस कर रहा हूं बस प्लस तो हनसी कह से मैंने अपने मर्जी से एंगेजमेंट नहीं कि थी मुझे धोका देकर एंगेजमेंट करवाई गई अर मैं सच कह रहा हूं क्या हुआ है समझागी ना मुझे बताता हूं फ्रेंड्स मैं दूसरे लड़के से प्यार करती हूं एक हफ्ते तक मुझसे प्यार का नाटक करो ऐसा बोलकर मुझे इमोशनली लॉग कर दिया और लवर्स का प्रॉब्लम सुथ कर तो मैं पहले ही बहुत स्यादे इमोशनल हो जाता हूँ जो भी मुसीबत आने दो लवर्स को खुश रहना चाहिए ऐसा सोचने वाला मैं कैंडिडेट हूँ और देखो ना मेरे साथ ही ऐसा हो रहा है क्या क्या रहा है लगता है डाना डाल रहा है क्यों अगर इसने इस लड़की से शादी कर ली न तो दोनों फैमिलीज एक हो जाएंगे ऐसा सोच रहा है ओहो हो इससे ही त्याग क्या रहा था क्या ये बाइ बाइ इथरा क्या है तारारी रूरू अनसी को जी स्पीट से वह जा रहा है लगता है आज तो उसे पटा ही लेगा नहीं गाओ की लड़किया बहुत स्टॉंग होती है इतनी आसानी से नहीं पढ़ती नहीं तू उसकी बारे में नहीं जानती वह बहुत स्मार्ट है डायलोग से जर्णी को प्रपोस कर रहा है शौफ मत हो ना मैंने आपको आईलोफ भी बहला तो आपको भी मान लेना चाहिए जुरूरिया नहीं है न? यह सारी बातें दिल पर मत लगाई है जमीन को बारिश चाहिए बारिश को फूल चाहिए और इस फूल को लड़की का हाथ चाहिए मैं आपकी हासी देखने के लिए बेताब हूँ तो स्वीट मैंने कहा था ना वो से अपने डायलोग से पटा ही लेगा थांक यू जानू यह यह कमर बंद बहुत अच्छा है जुमका भी थांक यू लक्षमी के जैसी दिखती हो अचुडिया अरे वो तो सूपब हैं सूपब सूपब बहुत थांक यू ओकी बाई कल में गाउं के बाहर पहाड के बीचे तुम्हारा अंधिसार करूंगी इसकी तो इससे तो रहे चोड़ मुझे छोड़ तो क्या है फ्रेंड्शिप इस बेटर दन एवरिफिंग हम चल लहेंगा दूपट्टा छोड़कर यह सिधा चुड़िदार में आ गई गाउं की होगे सोचकर मैं भी थोड़ा जल्दी आ गई अच्छा अच्छा सॉरी हाँ थेंक्यू आपसे बात कहनी है हां बोलो ना आक्चली हां आक्चली एक्चली बैने आपको फर्स ताइम देखा था तो मुझे आपकी स्वाइल बहुत अच्छी लगी थी सेकंड टाइम मिलने के अच्छा सोना चाहती हूं पर नीद ही नहीं मुझे तो लगता है आप पर मेरे पर मेरा देल आ गया है यह सब क्या चल रहा है वहां वह लोग उस पथर पर अपने प्यार का मंडब बना रहे हैं अच्छा है अच्छा है और और मेरी तरफ से आपको एक छोट इस गिफ्ट म तुम्हारे खांदान को मिलाने के चक्कर में मेरी लाइफ बर्बाद हो गया और वाव सो क्यूट अब बुरा ना मारे तो क्या मैं आपको एक बर हग कर सकती हूं पीज कड़क से पकड़ना है यह सब में प्यांकों से नहीं नहीं सकती है मैं भे देख नहीं माओंगी डिंग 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 प्रापट लिख देंगे, खुद को बेच देंगे, प्यार यू करेंगे, समझे के ना समझे, ना तो मेरा धिल तोड़, नजर जरा मिला, जारे बाबाले जोड़, करना इतना हला, इश्क में सब जायस है, सुले मेरी गला, इश्क की कवाएं पे है, फिर तो जले मिला, प्रि करना जांदू, करना जांदू मेरे जैसा और होगा यहाद कौन, मेरी अदाउं पे हसना करें हाँ, अरे बारे बहे बाहे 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 औरे ना हूँ रोबिन हुड, देख मेरा आठीट्यूड, कुड़ी अपना लप्स्टिक का तम मुझ पे करें, नारे नारे तरबा, पाउंटी पे बला, सिक्सर इन सच्छरा गला, जीद गया हूँ मैर जा सुवान आला, संचर ही मारू जब चला हूँ मैं पला, इफ्रिंट मैं हूँ धिफ्रेंट मेरा बला, अथ है रसीली तेरी तोफ्भी है रसील, आब से मिलके दयल मेरा हजाता है महाचिल, तो मैं मैं को पिया हुआ, तू, हाई- करी बाचारू आजा मुझे डस्तू, बच्चे परस्तू, अगोरी रस्तू, पिला मुझे जानू, नारे नाचू, प्रापट लिख देंगे, खुद को बेच देंगे, प्यार यू करेंगे, समझे के ना समझे, नारे नाचू, देखिये, यही मेरा इकलौता लड़का है, एलल भी पढ़ा ह हम तो बस इतना चाहते हैं कि अच्छे से खांदान से हमें बहुत मिल जाए, हम जानते हैं आपका दिल बहुत बढ़ा है, बस आप अपनी पोती की चादी हमारे बेटे से करवा दीजी, पहले लड़की तो देख लो, लक्ष्मी, ठीक है, शास्त्री जी ने कहा था कि दिन के बाद बहुत अच्छा महुरत है, हाँ, क्यों बेटा, तुम्हारा क्या फैसला है, दादा जी, जो आपका फैसला वही मेरा, दादा, हमारा खांदान किसी गुरू की बात को अस्विकार नहीं करता है, हमारी तरफ से हाँ है, क्या लड़की है, इतना अर्जेंट आने के लिए बोलती है, और इतनी देर लगा देती है, यह ऐसा निकलेगा, मैंने कभी सोचा भी नहीं था, तो के बस कहीं का, अब तक जो हुआ सो हुआ, अब उसे थपण मार दो, पर यह है कहा, वहाँ, चल, वा, खुदी अर्जेंट एतने आने के लिए बोलती हो, और बात में खुद लेट हो जाती हो, बताओ बात क्या है। अबहुत सीरियस है, क्या, आपको यह यह, आपको एक बात बतानी है, मुझे टााटना मत्, मुझे बहुत बाटना, नहीं आता है, बոलो, शुक लग सकता है, बाए बर्थ, डबल ह किया था भास आयरे उस सर्फ उनसे किस से नवस्ते जी है जैसे हैने पिछले तीन साल से इंसे प्यार करता हूँ मैं इसका लवर लाँ तो फिर मैं क्या खाली जोकर हूँ एए मुझे क्यों इसे फूल मनाया मैं तो इसत आचा के साथ आयए tha सब हो गया तू सच कह रही है ना कहीं दूटों से प्यार नहीं कर दी नहीं तो मुझे तो डाउट है आपने उस दिन कहा था ना कि कॉंसेप्ट बहुत अच्छा है क्या कहा कॉंसेप्ट कहे का वही लवस मुझे बहुत पसंद है उन्हें मिलवाने के लिए आप कोई भी रिस्क है उसका और इसका क्या कोनिक्शन है आप से प्यार करने का नाटक करके आप के साथ बहुत यह जाओंगी भी है कि आप एक नमबर कमिटेड हो लेकिन मैं समझ नहीं पाया चलो खुश रहो एंजोई केरी ओन अब हमारा प्लान पूरा उल्टा हो गया है अब मेरे किसी और के साथ इंगेजमेंट हो गई है अब हम दोनों भाग गए तो मेरे घरवाले चान ले लेंगे और ऐसा कोई भी नही यह मैंने लाइफ में बहुत रिस्क लिये हैं चलो यहां भी एक ले लेते हैं मुझे माफ कर दो मुझे माफ कर दो मैंने इसे गलत समझा बगवान जी मैंने इतने अच्छे लड़के पर डावड किया आम सौरी बगवान जी साथ चनमों तक इसे ही मेरे पती बनाना लग रहे हैं मैं आपका ऐसी बहुत साई ड्रस दिलवादूगा मेरे पास बहुत पैसा है मालिक लक्षमी कहा है लक्षमी मालकिन कहीं दिखाई नहीं दे रही उनके कमरे में से चिट्टी में अरे लक्षमी की चिट्टी पूछ जी डादा जी आपने मुझे बहुत वाले सुर्या ने मेरा साथ दिया मैं तो उसी आदिया पक सिछादी करूगे यह लक्षमी बिक्राम कुछ करो ना अभी अरे कधी राओ ना इस कड़ी को भी आभी खरा होना था लुभा लव लेट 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 लेट, ल्डुभा लेटुअ बैया कौन है यह मैं इस लड़के से प्यार करती हूं मुझे वो लड़का बिल्कुल भी वैसे नहीं है बैया मेरी पहन से शादी करने की तरी हिम्मत कैसे हुई भाया भाया जी कैसे बहाई हो तुम से तो अच्छा मैं सिंग कांदान वाला लड़का है वैया 25 साल पहले उसके भाई ने एक अजयांची को चाहने वाली उसकी मेहन के साथ आगे पीछे कुछ भी सोचे बिना उनकी शादी क ज़क्किल शाद्वादी थी और तुम हो कि अपनी ही वहन के सामने उसके प्यार का खून करने जा रहे हो कैसे भाया हो तुम चींच शारम होती है मुझे तुम पर अगर तुम्ने इससे चुआ भीना तो मैं अपनी जाल ले लूगी तु अगर भागना चाहती है तो भाग जा मुझसे गुस्सा है तो मुझे थपड़ मार दे वगर ऐसी बाते मत कर मुझसे तुझा अथी मेरी बेहन मुझे बहुत प्यारी है महिया देख तुबहरा ऐसी बाते मत करना तुझे इसा चाहीगे न बहना ऐसा ही होगा तु इससे शादी करना चाहते है इसी से शादी कर जा मेरी बहर का खयाल रखना हाँ महिया रुको कि यह पहाँ जब रहे हैं हुए को इस नदी को फॉंकार हो जान्दो को फोंकार हो जो लक्ष्मी घर में चिठी रखकर भाग गई है वो सिंग खांदान्ञा को यह नस्मा स्वामी के अ मंदीर के मंदिर में उन दोनों की शादी कर भारा कैसी आइडिया दी तुमने अगर थोड़ी भी देर हो जाती तो हमारी जान चली जाती पता है तुम्हें चाहने वालों के साथ लाइफ लॉंग जीना चाहते हो तो जान को खत्रे में डालना ही पड़ता है पता है ना क्या रह Давайте I מת क्या भगवान चे सामने अइस मुख क्यों बना रहे हैं अप उस दिन कहा था लेकिन आपं़ने मेरी एक ना सुनी आप उसे इस खांदान का अ Đरग उन्हें लेकिन वो तो हमारी जान लेने पर कुला है करहा क्या शेह एक लड़के से शादी कर आ हुआ खलती की बहुत बड़ी गलती की तुने शेर की मान में हाट डाल के अपनी ऑफ न भागी और दू है को बुलावा दिया है गलत किया मुझसे पंगा लेकर तुम लोगों ने बहुत गलत किया है किसके सामने खड़े रहकर बात कर रहे हो यह पता भी है मैं सूर्या हूँ फ्रेंड्स मुझे सोल्जर कहते हैं और लोग मुझे लोकल लीडर कहे के बुलाते हैं इस मिट्टी में करने के बाद सिम्हा खांदान की सीड़ी चड़ने के बाद मुझे पता चला कि मैं कौन हूँ विजय सिम्हा रुद्रप्रताब जी का एक ही पुत्र वन और लिसन सूर्या रुद्रप्रताब क्यों नाम सुनते गुस्सा बहुत बढ़ गया क्या या फिर अंदर से खून उबनने लग गया मुझे इसी जगह पर मारना चाहते हो ना है बस बहुत हो गया मर कर 25 साल पूरे होने के बाद भी लोगों द्वारा रखा हुआ मेरे पिताजी पर का प्यार और सम्मान कम नहीं हुआ और उनके नाम की वैल्यू भी कम नहीं हुई और तुम लोग बदला लेने के लिए मर रहे हो अभी भी कहता हूं कि यह जगड़ा वगड़ा सब बंद कर दो लेकिन तुम लोग तो सरिफ मारना और काटना ही जानते हो ना दुश्मनी बढ़ाना तुम लोगों की आद पीज का है आजाओ शेर पाले हैं तीन तीन शेर पाले हैं तो आजाओ बहुत बोलते रहते हो ना भेजो तुम्हारे पोतों को एक साथ भेजो सिम्हा वेटेंग कर दो इसे बोटी बोटी कर दो इसकी एःएएएएएए एएएएएएएश कि तेढ़ अ-पत्री शचिन अ-पत्री नगें के अ-पत्रीजू ऑण इडिए डिल्स प्लॉड़ उड़ा हैं श्रच्च विरो झाला करती हो जेर अटने का 500 gram कि रेवला कि झाला कि नपनE करता MRT 450 gram कि जेपरो्ट में बीद Fast ची जे पनी शधी का 2 do गंदे मारो लेकिन पीछे से नहीं मारो अगर मारना है तो आगे से मारो मुझे दिल पर मारना पसंद है अरे मारो ना भाया भाया वो मेरा पोता है भाया मेरे आधी उम्र आपको मिल जाए यही मेरे इच्छा है भाया कि सैसुर जी इसका नाम निर्मला है मेरी खास दोस्त क्यों रुक गए मारने को नहीं हो रहा है ना क्यों बहन के प्यार ने और ममता ने आपके हाथ बांध दिये क्या पच्चिस सालों से नहीं सुना आपकी बहन की आवाज में इतनी ताकत है तो पच्चिस साल साथ में रहने वाली मेरे पिता जी की बहन की आवाज में कितनी ताकत होगी इसका अंदाजा भी है रुक क्यों गए बेहन अगर प्यारी है तो ऐसा लगेगा उस दिन वो मरने जा रही थी तो मेरी बेहन की जान मेरे लिए मुख्य है ऐसा मेरे पिता जी को लगाओगा उस दिन चाहे मैं रहू या फिर आप रही है वो बेहन के बारे में ही सोचेगा एक बेहन का प्यार अपने भाई के लिए बहुत एहमियत रखता है चाहे कितने भी युग बदल कियों न जाए बेहन बेहन होती है उस दिन मेरे पिता जी का किया हुआ अगर गलत था तो आज आपकी पोती जो कर रही है वो भी गलत है आपके पोती को भगाने में मैंने मदद किये तो इनको भी मारना होगा सब को मार ढालिए यह मार यह मुझे मार यह मार यह मुझे मारिए लोग जाओ 25 सालों से अब तक तुम्हारा गुस्दा थंडा नहीं हुआ क्या वो मेरा पोता है मेरा पोता है उसे मारना चाहते हो तो मुझे मारो मुझे मारो मार दो मुझे मैं इतना क्रूर हूँ मैं इतना मैं इतना क्रूर हूँ जी जा जी इतने दिनों तक मैं अंदकार में था तुम्हारे पोते ने मेरी आखे खोल दी मुझे माफ कर दो जी मैंने अपना वादा निभाया मैं आपका ही बेटा हुना लेकिन मेरी आपको जुरूत नहीं ना मेरी जरूरत नहीं है नहीं चाहिए ना मत में समद के बेटा है आज भी तुम मेरा ही बेटा है कृष्णा को देवकी ने जनम दिया है अरे अश्वदारे पाला है तो मेरा बेटा है अरे जब देखो तब तुम जय जय बोलते हो अरे आज तो इनके लिए एक बार जय बोलो दोनों खांदानों के मिलने की कुशी में जय दो खांदान मिल गया रिष्टा भी एक हो गया अलग अलग अरपित होने वाला अब एक होकर उस नर्सिमह स्वामी पर अरपित हो रहा है यह सब हो जाने के बाद अगर आपको लगता है कि उसकी लाइफ में आप कोई सर्प्राइज नहीं है तो ऐसा मत सुचिए एक सर्प् के अंदर चला गया है आप यहां क्या कर रही हो मैं सुसाइड करना चाहती हूं फिर से सुसाइड वो क्यों इस बार मुझे सच्ची में प्यार हुआ है किससे प्यार हो गया हां तुम से लिए अ टिंदिंदिंगा